नमस्कार फ्रेंड्स, edushala में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग आदित्य पब्लिकेशन का RO ARO के लिए सामान्य हिंदी देखेंगे। फ्रेंड्स, ये एकदम लेटेस्ट एडिशन जो अभी नई मार्केट में आई हुई है वही वाली है, एकदम न्यू है। और आदित्य पब्लिकेशन के बारे में आप जानते ही हैं, हमें कुछ बताने की आवश्यकता है ही नहीं। फ्रेंड्स, इससे बाहर कुछ भी नहीं होता। हिंदी के लिए घटना चक्र या आदित्य पब्लिकेशन, उससे अच्छा कुछ है ही नहीं। और फ्रेंड्स, इसमें देख लीजिए, आ, सबसे पहले RO का सिलेबस देखिए। RO का सिलेबस, ये जीएस का सिलेबस है और ये हिंदी का सिलेबस है। हिंदी के ये छह टॉपिक हैं जहां से प्रश्न आते हैं, दस दस प्रश्न प्रत्येक टॉपिक से बनते हैं। तो फ्रेंड्स, आज ये देख लीजिए, इसमें कंटेंट इसका ये देखिए, छवो वो सारे छवो टॉपिक जो है इसमें दिए हुए हैं और एक एक्स्ट्रा टॉपिक, सातवां टॉपिक देखिए, जो पूछ लेता है कभी विविध करके, तो उसमें से भी इसमें दिया हुआ है। तो कुल सात टॉपिक हम लोग इसमें कंप्लीट करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में ये पहला चैप्टर विलोम शब्द का है, तो विलोम के हम लोग पूरी जितने भी दिए हुए हैं वो सारे कंप्लीट करेंगे इस किताब में, जितना भी विलोम दिया हुआ है। इसमें बारह सौ के आसपास देखिए इस तरह के विलोम शब्द ये बारह सौ के आसपास दिए हुए हैं। इसी वीडियो में हम लोग ये बारह सौ के आसपास जितने हैं ये सारा विलोम शब्द कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद इसी वीडियो में साढ़े तीन चार सौ प्रैक्टिस सेट के रूप में एमसीक्यूज दिए हुए हैं विलोम शब्द के, वो भी कंप्लीट करेंगे। और जोड़ लीजिएगा तो कुल आपके दो हज़ार या ढाई हज़ार के आसपास बन जाएंगे। तो दो हज़ार अगर केवल विलोम शब्द आप करके जाते हैं तो आप खुद ही अनुमान लगा लीजिए कि एक भी आपका छूटने वाला नहीं है। इसमें से दस प्रश्न बनेंगे। दस प्रश्न में आपको यह टारगेट रखना है कि कम से कम नौ प्रश्न आपके बनने चाहिए। फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतरीन है, आप इसका पूरा कंटेंट देखिए और इसके एमसीक्यूज भी देख लीजिए। फिर हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। ये देखिए बहुत सारे हैं इसमें, ये आपके हज़ार पंद्रह सौ के आसपास आपको मिलेंगे। यहाँ देख लीजिए कि वो सारे कंप्लीट करने के बाद यहाँ इस तरह के एमसीक्यूज दिए हुए हैं। और ये एमसीक्यूज जो आए हुए हैं एग्जाम में, प्रत्येक एग्जाम में RO के और अन्य जितने भी एग्जाम हुए हैं सबके आए हुए प्रश्नों का संकलन कर दिया गया है हमारे प्रैक्टिस के लिए। और ये करीब साढ़े तीन चार सौ प्रश्न यहाँ से भी कंप्लीट होंगे। तो ये बहुत ही बेहतरीन बनाते हैं इस कंटेंट को। हाँ, एक चीज फ्रेंड्स और कि घटना चक्र पॉइंटर हमने पहले से कंप्लीट कर दिया, हिंदी हम स्टार्ट ही कर दिए हैं। और अब RO का जीएस के लिए आप प्रैक्टिस घटना चक्र तो आप पढ़ ही रहे हैं, जाके पढ़ लीजिए, नहीं पढ़ा है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, वहां पे डाला हुआ है। और अब हम घटना चक्र का प्रीवियस ईयर RO का लेके आ रहे हैं। एक वीडियो हमारी आएगी हिंदी की आदित्य पब्लिकेशन की। डेली हम आपको कोशिश करेंगे कि डेली एक चैप्टर आपका कंप्लीट करा दे। कुल छह सात चैप्टर हैं तो छह सात दिन में कंप्लीट हो जाए। इसको जितनी बार आप पढ़ सकें पढ़ लें। जीएस का भी ऐसे ही हम लोग करेंगे, उसको भी आपको दे देंगे।
एक एक चैप्टर करके डेली। अच्छा, एक चीज और, आप सब बार बार डिमांड कर रहे थे कि ये बुक लेके आएं और मैडम से पढ़वाएं, तो फ्रेंड्स आपकी बात को हमने ध्यान रखा है, स्पेशली मैम ही ये वीडियो लेके आ रही हैं आप सबके लिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले व्हाट्सअप का टेली जो है चैनल है हमारा, व्हाट्सअप चैनल को सब्सक्राइब जो है ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। साथ ही में टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। और एक edushala का बैकअप चैनल है जिसका नाम है लेट्स डन, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहां पे हम एक अलग श्रृंखला चलाने वाले हैं RO की प्रैक्टिस सेट के रूप में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, ये वीडियो मैडम लेके आ रही हैं।
देखिए यहाँ पे आज हम लोग विलोम शब्द देखेंगे, चैप्टर वन विलोम शब्द देखेंगे। तो चलिए देखते हैं इसको। विलोम शब्द का अर्थ, अर्थ क्या होता है? उल्टा। यहाँ विशेष रूप से ध्यान देने की बात है कि शब्द का विलोम उसी व्याकरणिक कोटि का होगा जिसका वह मूल शब्द होगा। विलोम शब्द हमेशा सजातीय ही होते हैं, अर्थात संज्ञा का विलोम संज्ञा होगा और सर्वनाम का विलोम सर्वनाम ही होगा। विशेषण का विलोम क्या होगा? विशेषण ही होगा। क्रिया का विलोम क्रियापद ही होगा और क्रिया विशेषण का क्रिया विशेषण ही विलोम होगा। तो जो है वही उसका विलोम होगा। विलोम शब्दों के निर्माण में उपसर्गों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आप लोगों ने उपसर्ग पढ़ा होगा, तो जिन उपसर्गों से विलोम शब्द बनते हैं वे ये हैं। तो उपसर्ग जोड़कर अभी हम लोग देख लेते हैं विलोम शब्द और इसके बाद इसका चैप्टर देखेंगे। तो अ उपसर्ग जोड़कर कैसे बनाते हैं, जैसे सभ्य का असभ्य होता है, न्याय का अन्याय होता है, लौकिक का अलौकिक होता है, हिंसा का अहिंसा होता है। यहाँ पे सभी आगे देखिए अ उपसर्ग जुड़ रहा है, समान का असमान होता है। अप उपसर्ग जोड़कर बनाया हुआ देखिए, यश का अपयश होता है, उत्कर्ष का अपकर्ष होता है, मान का अपमान होता है, कृति का अपकृति होता है। अन उपसर्ग जोड़कर अंगीकार का अनंगीकार होता है, उत्तरित का अनुत्तरित होता है, अस्तित्व का अनस्तित्व होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होता है। निस, निस ये उपसर्ग है, इसको जोड़कर तो पाप का निष्पाप होगा, सक्रिय का निष्क्रिय होता है, सशुल्क का निशुल्क होता है, सचेष्ट का निश्चेष्ट होता है, तेज का निस्तेज होता है। निर उपसर्ग को जोड़ते हैं तो अभिमान का निरभिमान होता है। सापेक्ष में देखिए यहाँ निर, निर उपसर्ग लगा है तो निरपेक्ष होता है, आदर का निरादर होता है और सामिष का निरामिष होगा, सल्लज का निर्लज होगा। वी, वी उपसर्ग जोड़कर तो सम्मुख का विमुख होगा, राग का विराग होगा, देश का विदेश होगा, योजन का वियोजन होगा। प्रति उपसर्ग से जोड़कर तो आगामी का प्रतिगामी होगा, वादी का प्रतिवादी होगा, घात का प्रतिघात होता है, रूप का प्रतिरूप होता है, आगमन का प्रत्यागमन होता है। दूर उपसर्ग जोड़ेंगे तो सुबोध का दुर्बोध होगा, सुव्यवस्थित का दुर्व्यवस्थित होगा, सज्जन का दुर्जन होगा। दुष उपसर्ग जोड़ेंगे तो सत्कर्म का दुष्कर्म हो जाएगा, सचरित्र का दुष्चरित्र हो जाएगा। कु उपसर्ग जोड़ते हैं तो सुपात्र का कुपात्र, सुपुत्र का कुपुत्र, सुपाच्य का कुपाच्य, सन्मार्ग का कुमार्ग होता है। ठीक है, अब देखिए उपसर्ग परिवर्तन द्वारा तो आदान का प्रदान होता है, इसमें उपसर्ग परिवर्तन हो रहा है। सुलभ का दुर्लभ, आयात का निर्यात, संयोग का वियोग। लिंग परिवर्तन द्वारा कैसे उल्टा शब्द बनाते हैं? राजा का रानी, भाई का बहन, वर का कन्या, माता का पिता, नर का नारी, लड़का का लड़की। प्रत्ययवत प्रयुक्त शब्द परिवर्तन द्वारा जैसे केंद्राभिमुखी का केंद्रापसारी होता है, ठीक है, केंद्राभिगामी का केंद्रापसारी होता है, गतिवान का गतिहीन होता है। नई नई द्वारा कैसे होगा? अ लगा के जो होता है तो सभ्य का असभ्य होगा, संभव का असंभव, लौकिक का अलौकिक होगा, आदि का अनादि होगा। उल्टा है। भिन्न शब्द द्वारा देखिए लाभ का हानि होता है, कटु का मधु होता है, गुरु का लघु होता है, मुख का वाचाल होता है। तो ये सारे देखिए आप लोगों ने देखा उपसर्ग लगाकर, ठीक है। तो उपसर्ग आपको पता ही है, शब्द के आगे जो लगता है उसको उपसर्ग कहते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने देखा। अब हम लोग आगे देखेंगे इसके जो अब दिए हुए हैं, जो एग्जाम में पूछे गए हैं ये सारे। चलिए तो इसको देखते हैं आगे। शब्द और विलोम दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आवर्तक का अनावर्तक हो जाएगा, सदाचार का कदाचार हो जाएगा, गौरव का लाघव हो जाएगा, अमृत का विष हो जाएगा, अनुरक्ति अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा, आधुनिक का प्राचीन हो जाएगा, अनुग्रह का विग्रह हो जाएगा। आप लोगों को बस ध्यान से सुनना है, सारा याद हो जाएगा आपको। मौन का मुखर हो जाएगा, शानदार का शर्मनाक हो जाएगा, बर्बर का सभ्य हो जाएगा, अनुचर का स्वामी होगा और अमित का परिमित होगा, सत्यकार का तिरस्कार होगा, तिरस्कार होता है, सत्यकार का तिरस्कार होगा, आच्छादित का अनाच्छादित होगा, सुख का दुख होगा, ठीक है। अब आगे देखेंगे, अनुग्रह का हो गया विग्रह, आपत्ति का संपत्ति होगा, गणतंत्र का राजतंत्र होगा, आदृत का तिरस्कृत होगा, आदृत का अनादृत या निरादृत भी होता है, नैसर्गिक का ये कृत्रिम हो जाएगा। अब इधर देखिए निषिद्ध का विहित होगा, शुष्क का आर्द्र होगा, स्थूल का स्थूल का सूक्ष्म, दुर्लभ, दुर्बल और तन्वी, ठीक है, स्थूल का सूक्ष्म, दुर्बल और तन्वी होगा। पृथक का संयुक्त होगा, उपयोग का अनुपयोग होगा, निरुपयोग होगा, उद्यम का आलस्य होगा, ठीक है। अब अल्पज्ञ का बहुज्ञ होगा, अचल का चल होगा, जारज का औरस होगा, हया का बेहया होगा, अघी का नीरग होगा। इधर का देख लेते हैं, भौतिक का आध्यात्मिक होगा, प्राची का प्रतीची होगा, समष्टि का व्यष्टि होगा, विधि का निषेध होगा, आह्वान का विसर्जन होगा, आग्रह का दुराग्रह होगा, अन्य का हलाहल, आविर्भाव का तिरोभूत होगा, अनास्था का आस्था, अनेकता का एकता, अनावृष्टि का अतिवृष्टि, क्षणिक का शाश्वत होगा और अग्रज का अनुज होगा। ये देखिए, सुलभ का दुर्लभ होगा, दीर्घायु का अल्पायु, व्यष्टि का समष्टि, उपमेय का अनुपमेय होगा, भूगोल का खगोल होगा, सहयोगी का प्रतियोगी होगा, ठीक है। यही पढ़ना है हम लोग को। जोड़ जोड़ का घटाव होगा, तृष्णा का प्रतितृष्णा होगा, निषिद्ध का विहित होगा, पोषक का शोषक होगा, उन्मीलन का उन्मीलन का निमीलन होगा, अधिकृत का अनधिकृत होगा, अनुलोम का प्रतिलोम होगा, परिश्रम का विश्राम होगा, जंगम जंगम का स्थावर होगा, सृष्टि का प्रलय होगा, ईप्सित का अनिप्सित होगा, साहचर्य का अलगाव होगा, विराट का विराट का सूक्ष्म या क्षुद्र होगा, स्पृश्य का अस्पृश्य होगा, अज्ञ का विज्ञ होगा, गौरव का लाघव होगा, अर्थ का इति होगा, अभिज्ञ का अज्ञ होगा और कृतज्ञ का कृतज्ञ का कृतघ्न होगा, संकीर्ण संकीर्ण का विस्तरीर्ण होगा, अनुरक्ति का विरक्ति, सापेक्ष का निरपेक्ष, विग्रह का संधि हो जाएगा, यथार्थ यथार्थ का कल्पित कृत्रिम अयथार्थ होगा, ठीक है। उपेक्षा का उपेक्षा का अपेक्षा, अग्रज का अनुज, आदान का प्रदान और साधु का असाधु होगा। इधर देख लेते हैं, अज्ञ का विज्ञ होगा, गौरव का लाघव होगा, बहिरंग बहिरंग का अतरंग होगा, ग्रस्त का मुक्त होगा, ठीक है। आगे देखेंगे, उपकार का अपकार होगा, तिमिर का तिमिर का आलोक प्रकाश या ज्योति होगा, प्रत्यक्ष का परोक्ष अप्रत्यक्ष गुप्त होगा, सामान्य का विशिष्ट या असामान्य होगा, अमर का मर्त्य होगा, उत्कर्ष का अपकर्ष होगा, आविर्भाव का तिरोभाव होगा, उक्त का अनुक्त होगा, आविर्भाव का तिरोभाव या अवसान दोनों होता है, अपराधी का निरपराधी, और उन्मूलन का रोपण होगा, विहित का विहित का निषिद्ध होगा। सरल का सरल का वक्र या कुटिल या कठिन या जटिल होगा। आग्रह का आग्रह का दुराग्रह होगा, विग्रह का संधि हो जाएगा, विग्रह का संधि हो जाएगा। गणतंत्र या लोकतंत्र या जनतंत्र, इनका क्या हो जाएगा? राजतंत्र हो जाएगा। आकीर्ण का विकीर्ण हो जाएगा, ठोक थोक थोक का फुटकर हो जाएगा, उपत्यका का अधित्यका, मसृण का रुक्ष होगा, ठीक है। सुकुमार सुकुमार का कमासुत होगा, ठीक है। चिक्कन का खुरदरा होगा। इधर देख लीजिए, इप्सित का अनिषिप्त होगा, स्वजाति का विजाति होगा, उन्मूलन का रोपण होगा, अमित का परिमित होगा, श्री गणेश का इति श्री होगा, धनी धनी का क्या होगा? निर्धन होगा। आगे अब देखेंगे, नरम का कड़ा होगा, अनघ का अनघ का अघ होगा, नीरग या निष्पाप का क्या हो जाएगा? पाप हो जाएगा। गगनचुंबी का क्या होगा? तल स्पर्शी या भू स्पर्शी। आघात का प्रतिघात होगा, दृश्य का अदृश्य होगा, प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष, गुप्त, परोक्ष ये सभी होगा। आमिष सा, या सामिष का निरामिष होगा, उत्कर्ष का अपकर्ष होगा, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी होगा, ठीक है। अब देखेंगे आगे, नृत्य का रित होगा, तांडव तांडव का क्या हो जाएगा? लास्य। बद्ध या ग्रस्त का मुक्त होगा, अनंत अनंत का शांत, ससीम, अंत ये सभी होगा। कुशल का अकुशल, अधर्म का धर्म, जड़ का चेतन हो जाएगा। अतिवृष्टि का अनावृष्टि हो जाएगा, संवेग का वियोग हो जाएगा, राजा का रंक रानी या प्रजा होगा, आकाश का पाताल, सगुन का निर्गुण, अपसगुन का शकुन होगा, जड़ का चेतन होगा, विराग का अनुराग होगा। संयुक्त या युक्त अक्वा क्या हो जाएगा? असंयुक्त या वियुक्त हो जाएगा। सरस का नीरस हो जाएगा, अवाचीन का प्राचीन हो जाएगा, आविर्भूत का तिरोभूत हो जाएगा, अनास्था का आस्था हो जाएगा। चिरंतन का नश्वर होगा, अनुग्रह का विग्रह होगा, अनभिज्ञ का अभिज्ञ होगा, सौम्य का उग्र हो जाएगा, ह्रास का वृद्धि हो जाएगा, न्यून का अधिक हो जाएगा, पुष्ट का छिन्न हो जाएगा, गुण का दोष हो जाएगा, ठीक है। आगे अब देखेंगे जंगम, जंगम का स्थावर होगा, सृष्टि का प्रलय होगा, ईप्सित का अनिषिप्त होगा, साहचर्य का अलगाव हो जाएगा, असूया का अनसुईया हो जाएगा, संवेग का वियोग हो जाएगा, जड़ का चेतन, अनंत का अंत, आकृष्ट का अनाकृष्ट या विकृष्ट, अनुग्रह का विग्रह होगा, रिजु का वक्र होगा। अब देखेंगे आगे, आहूत का अनाहुत, आहूत का अनाहुत होगा, अर्थ का इति होगा, वादी का प्रतिवादी होगा, अवर का प्रवर होगा, जटिल, जटिल का सरल होगा, आयात का निर्यात होगा, आकलन का विकलन होगा, क्षर, क्षर का अक्षर होगा और समास का व्यास होगा। चिरायु का क्या हो जाएगा? चिरायु का अल्पायु या स्व स्वल्प आयु कह लीजिए। आमिष या सामिष का निरामिष हो जाएगा। विनत, विनत का उद्धत हो जाएगा। आगे देखेंगे विपत्ति का संपत्ति हो जाएगा। आप बस शब्दों पे ध्यान दीजिए और कई बार इसको पढ़ लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। ठीक है, आधार का निराधार होगा, अवनत का उन्नत होगा, बहिरंग का बहिरंग का अंतरंग होगा, सजल का निर्जल होगा, सामान्य का क्या हो जाएगा? विशिष्ट हो जाएगा। इधर देखेंगे आग्रह का दुराग्रह या अनाग्रह हो जाएगा, सृजन का संहार हो जाएगा, विमुख का उन्मुख या सम्मुख हो जाएगा, गृहीत का त्यक्त या अर्पित हो जाएगा, विस्तृत का संक्षिप्त हो जाएगा, हर्ष का विषाद हो जाएगा, सुधा का विष गरल या हलाहल हो जाएगा, दुग्ध का छाछ हो जाएगा, दुग्ध का छाछ हो जाएगा, परमार्थ का स्वार्थ हो जाएगा। ठीक है, आज़ादी का गुलामी हो जाएगा, स्वजन का परजन हो जाएगा, श्याम का श्वेत हो जाएगा। इधर देखिए श्लाघा का निंदा हो जाएगा, प्रभावी का अप्रभावी हो जाएगा, विधि का निषेध हो जाएगा, प्रथम का अंतिम हो जाएगा और प्रशस्त, प्रशस्त का अप्रशस्त हो जाएगा, स्वजन का परिजन परजन हो जाएगा, श्याम का श्वेत हो जाएगा, सृजन, सृजन का संहार हो जाएगा, संक्षेप का विस्तार हो जाएगा, नैसर्गिक का नैसर्गिक का कृत्रिम हो जाएगा, अल्पज्ञ, अल्पज्ञ सर्वज्ञ हो जाएगा, सत्कार, सत्कार का दुत्कार हो जाएगा, मर्त, मत्र का अमर हो जाएगा। इधर देखेंगे वरदान, वरदान का अभिशाप हो जाएगा, वरदान का तरुण का वृद्ध हो जाएगा, अतिवृष्टि का अनावृष्टि हो जाएगा, अतिथि, अतिथि का आतिथ्य हो जाएगा, अनुम अलु सॉरी अनुलोम का प्रतिलोम और कृत्रिम का क्या हो जाएगा? प्राकृतिक, अकृत्रिम और नैसर्गिक। सापेक्ष का निरपेक्ष हो जाएगा, स्वस्थ का अस्वस्थ, बीमार या रुग्ण हो जाएगा, लाभ का हानि हो जाएगा, इच्छा का अनिच्छा हो जाएगा, बंधन का मुक्त हो जाएगा। ठीक है, और ये इधर देख लेते हैं, दुर्लभ का सुलभ होगा, तृषा का तृप्ति हो जाएगा, नैसर्गिक का कृत्रिम या अनैसर्गिक हो जाएगा, जंगम का अस्थावर हो जाएगा।
आगे अब देखेंगे, तिमिर का प्रकाश, आलोक या ज्योति हो जाएगा, उल्लास का विषाद हो जाएगा, उद्रव का अध या निम्न हो जाएगा, आविर्भूत का तिरोभूत हो जाएगा, आसक्त का अनासक्त हो जाएगा, आकुंचन आकुंचन का प्रसारण हो जाएगा, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ होगा, सन्मुख सन्मुख का क्या हो जाएगा, विमुख हो जाएगा, स्थावर का जंगम हो जाएगा, उत्कर्ष उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, मसीर्ण का रुक्ष रुक्ष हो जाएगा। ठीक है, इधर देखेंगे आसक्त का अनासक्त हो जाएगा, अदेय का देय हो जाएगा, उदंड उदंड का विनम्र होगा। ठीक है, विनम्र। स्वप्न का जागरण हो जाएगा, बैर का प्रीति हो जाएगा, उत्तम उत्तम का अधम हो जाएगा। ठीक है, आगे अब देखेंगे, फिर देखते हैं आभ्यंतर का बाह्य हो जाएगा, मसृण का रुक्ष हो जाएगा, अधिष्ठित का अनधिष्ठित होगा, वादी का प्रतिवादी हो जाएगा, आगमन का प्रस्थान, गमन या अपसारण हो जाएगा, सज्जन का दुर्जन हो जाएगा, दुर्जन, सठ, खल ये सभी होगा, सुपुत्र का कुपुत्र हो जाएगा, राग का राग का विराग, द्वेष और ईर्ष्या हो जाएगा। अब आगे देखेंगे अनुरूप का अन अनुरूप होगा, अनुरूप का अनुरूप, चिरंतन का नस्वर, अनिवार्य का ऐच्छिक, प्रतिकूल का अनुकूल होगा, सम्मुख का विमुख या प्रतिकूल हो जाएगा, सलज का निर्लज, उदात्त का अनुदात्त हो जाएगा, सुसुप्ति का जागृति हो जाएगा, अस्थावर अस्थावर का जंगम होगा, ग्रस्त का मुक्त होगा, मुख का वाचाल होगा, उन्मूलन का रोपण हो जाएगा। पूर्व का पूर्व का पक्ष पश्चात, ठीक है, पश्चात या अपर या पश्चिम या पक्ष कह लीजिए। और प्रसन्न प्रसन्न का अप्रसन्न, परकीय का स्वकीय, महान का तुच्छ या लघु, ज्ञानी का अज्ञानी हो जाएगा, लघु का गुरु या दीर्घ हो जाएगा, नीति का अनीति हो जाएगा, शोक का हर्ष हो जाएगा, विघ्न का निर्विघ्न हो जाएगा, परिचित का अपरिचित हो जाएगा, आपत्ति का अनापत्ति हो जाएगा, प्रवेश का निकास हो जाएगा, मुख का वाचाल हो जाएगा, भूत का भविष्य और पुरस्कार का क्या हो जाएगा, तिरस्कार हो जाएगा पुरस्कार का। आपत्ति का अनापत्ति देख लिए हम लोगों ने, अर्जन का व्ययन हो जाएगा, कथित का अकथित हो जाएगा, प्रच्छन्न का अप्रच्छन्न या प्रतिपन्न हो जाएगा, प्रभावी का अप्रभावी, निष्प्रभावी, पाश्चात्य का परवात्य या पौरस्त्य हो जाएगा, अनुग्रह का विग्रह हो जाएगा।
नेक्स्ट में देखेंगे पूर्ण का, पूर्ण का अर्ध या अपूर्ण होगा, धरती का आकाश होगा, प्रिय का अप्रिय होगा, जय का पराजय हो जाएगा, विहित, विहित का निषिद्ध हो जाएगा, स्निग्ध का अस्निग्ध हो जाएगा, भय का निर्भय या अभय हो जाएगा, शत्रु का मित्र हो जाएगा, अनुक्रिया का प्रतिक्रिया हो जाएगा, आवरण का अनावरण हो जाएगा, कृतज्ञ का कृतघ्न हो जाएगा, अज्ञ का विज्ञ हो जाएगा, नैसर्गिक का कृत्रिम या नैसर्गिक हो जाएगा, अधम का उत्तम हो जाएगा, आहूत का अनाहुत हो जाएगा। ठीक है, अक्षर का क्षर हो जाएगा, आकर्षक का विकर्षक, आविर्भाव का तिरोभाव, गणतंत्र, गणतंत्र का राजतंत्र होगा, तेजस्वी, तेजस्वी का निस्तेज हो जाएगा, यथार्थ का कल्पित या अयथार्थ हो जाएगा, बर्बर, बर्बर का सभ्य हो जाएगा। ठीक है, सभ्य। अधम का उत्तम हो जाएगा, आहूत का अनाहुत हो जाएगा, सकर्मक का अकर्मक हो जाएगा, मान का अपमान हो जाएगा, घात, घात का प्रतिघात हो जाएगा, वैतनिक का अवैतनिक होगा, यथार्थ का कल्पित या अयथार्थ हो जाएगा, बर्बर का सभ्य हो जाएगा, क्षणिक, क्षणिक का शाश्वत हो जाएगा, ध्वंस का सृजन हो जाएगा, अनंत का शांत, ससीम और अंत हो जाएगा, आविर्भाव को तिरोभाव हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे अभिज्ञ का अनभिज्ञ, अपसरण का अभिसरण, बाह्य का अभ्यंतर, स्थावर का जंगम, धृष्ट का विनम्र या विनीत, निषिद्ध का विहित, गौरव का लाघव, परोक्ष का प्रत्यक्ष, कीर्ति का अपकीर्ति हो जाएगा, नूतन का पुरातन, तरुण का वृद्ध हो जाएगा, ह्रस्व का दीर्घ, पुरस्कार का दंड या तिरस्कार, संपन्न का विपन्न, शुष्क का आर्द्र हो जाएगा और उपेक्षा का अपेक्षा हो जाएगा, ह्रास का वृद्धि हो जाएगा, मुखर का मौन हो जाएगा, उपार्जित का अनुपार्जित होगा, समष्टि का व्यष्टि होगा, निधम का वंदम होगा, तिरस्कार, तिरस्कार का सत्कार हो जाएगा, अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा, अज्ञ का विज्ञ, प्रज्ञ, अभिज्ञ हो जाएगा। ठीक है, तो अज्ञ का विज्ञ, प्रज्ञ, अभिज्ञ हो जाएगा, आवृत्त का अनावृत्त, उपचय का अपचय, उदयाचल का अस्ताचल, ग्राह्य का त्याज्य और जागृत का सुसुप्त, नैसर्गिक का कृत्रिम, पुष्ट का छिन्न, भ्रांत का निर्भ्रांत, व्यष्टि का समष्टि हो जाएगा। तिरस्कार का सत्कार, शर्मनाक का शानदार हो जाएगा, रिजु का वक्र हो जाएगा, लुभावना का घिनौना हो जाएगा, विहित का निषिद्ध हो जाएगा, तामसिक का सात्विक हो जाएगा, अध्यवसाय का अनध्यवसाय हो जाएगा, संकल्प का विकल्प हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे आत्मा का अनात्मा होगा, उद्घाटन का समापन, उद्धत का अनुद्धत, प्रसारण का अप्रसारण, समष्टि का व्यष्टि, जटिल का सहज, ऋणात्मक का धनात्मक होगा, उन्मुख का विमुख, उपचार का अनुपचार, कृत्रिम का प्राकृतिक, जोड़ का घटाव, तृष्णा का वितृष्णा, थोक का फुटकर, धृष्ट का विनम्र या विनीत होगा। निषिद्ध, निषिद्ध का विहित होगा, स्मरण का विस्मरण या अस्मरण होगा, भूगोल का खगोल, विधि का निषेध, असली का नकली, उत्कर्ष का अपकर्ष, विधवा का सधवा, कपटी का निष्कपट, चुस्त का ढीला, लचर सुस्त हो जाएगा, सुमति का कुमति, ह्रास का वृद्धि या विकास, अभिशाप का वरदान या आशीष होगा, उपादेय का अनुपादेय, परमार्थ का स्वार्थ हो जाएगा, स्थिर का अस्थिर, संयोग का वियोग, विभव का पराभव, वैभव का दैन या दारिद्र्य हो जाएगा, स्थावर का जंगम हो जाएगा, मुख्य का गौड़ हो जाएगा, समास का व्यास हो जाएगा, सुशील का दुशील हो जाएगा, निरामिष का सामिष, दीर्घ का लघु या ह्रस्व हो जाएगा, प्रसूति का अनुत्पत्ति होता है, निवृत्ति का प्रवृत्ति होता है। सावधान, सावधान का असावधान, सुलभ का दुर्लभ हो जाएगा, अक्षर का क्षर हो जाएगा, पंडित का मूर्ख हो जाएगा, कुसुम का पत्थर या पाहन हो जाएगा, वीर का कायर हो जाएगा, खंडन का मंडन हो जाएगा, अभिमानी का निरअभिमानी होगा, विज्ञ का अज्ञ होगा, ग्रस्त का मुक्त होगा, महात्मा का दुरात्मा हो जाएगा और स्मरण का विस्मरण, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा, आगामी का विगत, प्रधान का गौड़, विशेष का क्या हो जाएगा, समान, समान, साधारण और शेष हो जाएगा। मानवता का दानवता या नृशंसता होगा, रथी का विरथ होगा, अर्पित का गृहीत होगा, संधि का विग्रह, पंडित का मूर्ख, समस्या का समाधान हो जाएगा। अंतर्द्वंद का क्या हो जाएगा, बहिर्द्वंद, आध्यात्मिक का सांसारिक, व्यष्टि का समष्टि, संन्यास का गार, संन्यास का गृहस्थ हो जाएगा और अपव्यय का मितव्यय, अलभ्य का लभ्य हो जाएगा। आवर्तक का विवर्तक या अनावर्तक होगा, स्वार्थ का परमार्थ होगा, सृजन का, सृजन का क्या हो जाएगा, विनाश या संहार हो जाएगा और निंद का वंध हो जाएगा, अनंत का अंत, शांत और ससीम होगा, ऋजु का वक्र, अवार्चीन का प्राचीन, समास का व्यास हो जाएगा, व्यष्टि का, व्यष्टि का समष्टि हो जाएगा, मूक का वाचाल हो जाएगा, शोषक का पोषक, उत्कर्ष का अपकर्ष होगा, दुर्गम का सुगम हो जाएगा, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ होगा, उत्कृष्ट का निकृष्ट हो जाएगा, उद्धत का अनुद्धत, स्वयं सौम्य हो जाएगा, विनीत हो जाएगा सारे। कृश का पुष्ट स्थूल अकृश होगा, ग्रामीण का शहरी या नागर होगा, तटस्थ का पक्षपाती आसक्त होगा, धृष्ट का विनम्र हो जाएगा।
निर्दय का सदय होगा, भाव का अभाव होगा, विधि का निषेध होगा, अल्पज्ञ का बहुज्ञ होगा, अपेक्षा का उपेक्षा, अध का इति, परास्त का अपराजित या विजयी, प्रत्यक्ष का परोक्ष, स्वागत का तिरस्कार, सदाचार का कदाचार, दुर्गम का सुगम, अनाहुत का आहूत हो जाएगा। नेक्स्ट है अतिवृष्टि का अनावृष्टि, अवनी का अंबर, आलोक का तिमिर, उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, उदयाचल का अस्ताचल, उत्तरायण का दक्षिणायन, कनिष्ठ का ज्येष्ठ हो जाएगा, अवर का प्रवर होगा, अल्पज्ञ का बहुज्ञ, अकाल का अकाल का सुकाल होगा, आहूत का अनाहुत, आगामी का विगत हो जाएगा, समास का व्यास हो जाएगा, उन्मूलन का रोपण, ठीक है, उन्मूलन का रोपण, एकाग्र का चंचल, कल्पित का यथार्थ, गुरु या बृहत का लघु, दीर्घ का ह्रस्व, द्वंद्व का निर्द्वंद्व, उर्वर का क्या होगा, उर्वर का उसर, ठीक है, अकृत्रिम का प्राकृतिक हो जाएगा। फिर से इधर देख लीजिए, कनिष्ठ का ज्येष्ठ हो जाएगा, ग्राह्य का अग्राह्य या त्याज्य, गुरु का लघु दीर्घ ज्येष्ठ ये हो जाएगा, निरामिष का आमिष सामिष हो जाएगा, विधवा का सधवा हो जाएगा, अनुराग का विराग हो जाएगा, अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा, आरोह का अवरोह हो जाएगा, खंडन का मंडन, घात का प्रतिघात, संगठन का विघटन हो जाएगा, निरामिष, निरामिष का क्या हो जाएगा, आमिष या सामिष हो जाएगा, ठीक है, सामिष, ठीक है। इधर सत्याग्रह का दुराग्रह, कनिष्ठ का वरिष्ठ या ज्येष्ठ हो जाएगा, निंद का वंद हो जाएगा, स्वार्थ, स्वार्थ का परमार्थ या निस्वार्थ हो जाएगा, मुख का वाचाल, उत्थान का पतन, मानवीय का अमानवीय होगा, चेतन का अचेतन और जड़ हो जाएगा, सामिष का निरामिष, संकीर्ण का विस्तीर्ण हो जाएगा और ये विशिष्ट का सामान्य हो जाएगा, आकर्षक का विकर्षक या प्रतिकर्षक हो जाएगा, अपमान, ठीक है, अब उपमान है, उपमान का उपमेय होगा, अनुनासिक का निरनुनासिक होगा, पुरस्कार का दंड हो जाएगा। इधर देख लेते हैं, सत्याग्रह का दुराग्रह, संकल्प का विकल्प हो जाएगा, जंगम, जंगम का स्थावर हो जाएगा, सहयोगी का प्रतियोगी हो जाएगा, दृश्य का अदृश्य होगा, क्षणिक, क्षणिक का क्या हो जाएगा, शाश्वत हो जाएगा, शाश्वत, उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, असीम का असीम का ससीम हो जाएगा, अनुग्रह का विग्रह, निंद्रा का निद्रा का अनिद्रा, तेजस्वी का निस्तेज, गुरु का शिष्य या चेला हो जाएगा, ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा, कृत्रिम का प्राकृतिक हो जाएगा, आकाश का पाताल, मग्न, मग्न का दुखी, उत्थान का पतन हो जाएगा, ज्येष्ठ का लघु, उपमेय का अनुपमेय या उपमान हो जाएगा, मानवीय का अमानवीय हो जाएगा, संकीर्ण, संकीर्ण का विस्तीर्ण हो जाएगा, विस्तृत का सीमित, शुष्क का आर्द्र, श्रोता का वक्ता हो जाएगा, अनंत का शांत, ससीम या अंत होगा, अवाचीन का प्राचीन हो जाएगा, आवर्तक का अनावर्तक हो जाएगा, आवर्तक का अनावर्तक हो जाएगा। यहाँ पे देखिए तृष्णा का वितृष्णा, चेतना, चेतना का अचेतन हो जाएगा और जड़ हो जाएगा। सामिष का निरामिष, वादी का प्रतिवादी हो जाएगा। अनुराग का विराग हो जाएगा, आर्द्र का शुष्क हो जाएगा। आवर्तक का अनावर्तक होगा, रिजु का वक्र हो जाएगा, व्यष्टि का समष्टि हो जाएगा, समास का व्यास हो जाएगा, अनुराग का विराग हो जाएगा। विशेष का साधारण, निर्मल का मलिन, स्थूल का सूक्ष्म हो जाएगा। आगे देखेंगे अनिवार्य, अनिवार्य का ऐच्छिक या वैकल्पिक होगा, कृपा का कोप, ज्येष्ठ का लघु, संयोग का वियोग, आर्द्र का शुष्क, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ होगा, नैसर्गिक का कृत्रिम, अवरोह का आरोह, सूक्ष्म का स्थूल, विग्रह का समास, तमस, तमस का ज्योतिर्मय होगा, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ होगा, अध्यम का उत्तम, ठीक है, अधम का उत्तम, आकर्षण का अनाकर्षण या अपकर्षण, कीर्ति का अपकीर्ति, संकीर्ण का विस्तीर्ण, तुच्छ का महान, नश्वर का अनश्वर या शाश्वत, विस्तृत का संक्षिप्त हो जाएगा, अनुलोम का विलोम होगा, अनिवार्य का वैकल्पिक, अधुनातन का प्राचीनतम, अमावस्या का पूर्णिमा, भोगी का योगी हो जाएगा। विशिष्ट का समान होगा, श्री गणेश का इतिश्री, अनुग्रह का दंड, कोप या विग्रह होगा, जारज का औरस होगा, मसृण का रुक्ष हो जाएगा, स्वर्ग का नरक हो जाएगा, छल्ली का निश्चल हो जाएगा, अतरंग का बहिरंग होगा, ऐश्वर्य का ऐश्वर्य का अनैश्वर्य होगा, समास का व्यास होगा, भौतिक का आध्यात्मिक होगा, विश्लेषण का संश्लेषण होगा, स्वर्ग का नरक हो जाएगा, प्राचीन का अवाचीन हो जाएगा, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, सापेक्ष का निरपेक्ष, यश का अपयश, संश्लेषण का विश्लेषण होगा, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होगा, कीर्ति का अपकीर्ति, जागृत या जागृत का सुप्त हो जाएगा, जागृत का सुप्त या तंद्रित होगा, सुसुप्त, सुसुप्ति का जागरण या जागृति होगा, राग का, राग का द्वेष हो जाएगा। नेक्स्ट है अति का न्यून, इति का अर्थ, ग्रहण का त्याग, सरल का कठिन होगा, निरामिष का सामिष या आमिष, करुण का निष्ठुर, उत्तम का अनुत्तम, अनुरक्त का विरक्त, निष्काम का सकाम, विवेकी का अविवेकी हो जाएगा, महान का तुच्छ, अतरंग का बहिरंग, असीम का ससीम, दुखी का सुखी, न्यून का अधिक, श्याम, श्याम का श्वेत होगा, ठीक है, महात्मा का दुरात्मा, गुरु का शिष्य, विषम का सम, नीरस, नीरस का सरस, गरीब का अमीर हो जाएगा। प्रस्थान, प्रस्थान का आगमन होगा, अस्पष्ट, स्पष्ट या अस्पष्ट का अस्पष्ट हो जाएगा। प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का परोक्ष भी होता है। अमृत का विष, आस्तिक का नास्तिक, उत्थान का पतन, कनिष्ठ का ज्येष्ठ, धवल का कृष्ण या श्याम, मधुर का कटु या तिक्त, स्थावर का जंगम हो जाएगा। ठीक है, इहलोक का परलोक, स्थावर का जंगम, कठोर का कोमल, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, प्रदान का अदान, स्वर्ग का नर्क, तिमिर का आलोक, उपकार का अपकार, परतंत्र का स्वतंत्र, आस्तिक का नास्तिक हो जाएगा। अस्थिर का स्थिर होगा, विपद का संपत होगा, नैसर्गिक का अनैसर्गिक या कृत्रिम, सुलभ का दुर्लभ, परुष का अपरुष या कोमल, प्रदान का अदान, कृतज्ञ का कृतघ्न, उदय का अस्त, समान का विशिष्ट होगा, अधोगामी का ऊर्ध्वगामी, आदान का प्रदान होगा, मौन का वाचाल हो जाएगा, अनुकूल का प्रतिकूल, अगम का सुगम, अनंत या अनंत का शांत या ससीम होगा, उपकार का अपकार, दानव का मानव, निंदा का निंदा का क्या हो जाएगा? स्तुति, निर्दय का सदय, तिमिर तिमिर का आलोक या प्रकाश, तीक्ष्ण तीक्ष्ण का मंद, कृत्रिम का प्राकृतिक, उदात्त का अनुदात, उदात्त का अनुदार होगा, शुक्ल का कृष्ण हो जाएगा। आगे देखेंगे, प्रस्थान का आगमन हो जाएगा, आयात का निर्यात होगा, पाप का पुण्य, बद्ध का मुक्त, नूतन का पुरातन हो जाएगा, गौरव का लाघव और अनभिज्ञ का अभिज्ञ, अनुराग का विराग, संश्लेषण का विश्लेषण और अतरंग का बहिरंग, अतिवृष्टि का अनावृष्टि होगा, गमन का आगमन, निर्भीक का भयभीत, श्री गणेश का इति श्री, निंदा का स्तुति, मधुर का कटु, अनभिज्ञ का अभिज्ञ, आकर्षण का विकर्षण या प्रतिकर्षण होगा, उपकार का अपकार, उत्कृष्ट का निकृष्ट, निंदा का स्तुति और वरदान का अभिशाप, आर्द्र का शुष्क हो जाएगा। अनंत का शांत या ससीम, अपेक्षा का उपेक्षा, जंगम का स्थावर, तुच्छ का महान, निरोग का रोग, लचीला, लजीला का निर्लज, लजीला का निर्लज या बेशर्म हो जाएगा और विधवा का सधवा, सापेक्ष निरपेक्ष, अवाचीन का प्राचीन, समास का व्यास, कृतघ्न का कृतज्ञ, तामसिक, तामसिक का सात्विक हो जाएगा, उत्तम का अधम, वृद्धि का ह्रास, निर्वाध का अबाध, चंचल का सौम्य और अभिज्ञ का अनभिज्ञ, विधवा का सधवा, आरूढ़, आरूढ़ का अनारूढ़ होगा, निष्पाप का पाप, आविर्भाव को तिरोभाव, कृत्रिम का प्राकृतिक हो जाएगा, अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा, जीवन मरण होगा, निकट का दूर, अधोमुख का उदर ऊर्ध्वमुख, विकास का अविकास, उत्थान का पतन होगा, कृतज्ञ का कृतघ्न होगा, सापेक्ष का निरपेक्ष, जड़ का चेतन, अधिमूल्यन का अवमूल्यन, आविर्भाव का तिरोभाव होगा। आगे देखेंगे शांत या अशांत, श्रव्य का वाच्य, निंदा का स्तुति, बद्ध का अबद्ध, उपसर्ग का प्रत्यय, ऐसना का निष्काम, राजा का रानी, देवता का असुर, समर्थन का विरोध, निरक्षर का साक्षर, वाचाल का मौन, परोक्ष, परोक्ष का अपरोक्ष होगा। ठीक है, ऐसना का निष्काम होगा, कल्पनातीत का काल्पनिक या कल्पनीय, रोगी का निरोगी, पूर्ववर्ती का परवर्ती, भूगोल का खगोल, सुबोध का दुर्बोध, श्रोता का वक्ता हो जाएगा। परोक्ष का अपरोक्ष, स्थावर का जंगम, मित्र का शत्रु, सदाचार का अनाचार या दुराचार, विधवा का सधवा, मूर्ख का पंडित, अंधकार का प्रकाश होगा। ठीक है, अब आगे देखेंगे अपेक्षा, अपेक्षा का उपेक्षा या अनपेक्षा हो जाएगा, ज्योति का तम या तिमिर, राजा का रंक, विरोध का सहयोग, निंदनीय का वंदनीय, अंधकार का प्रकाश, शत्रु का मित्र, गुप्त का प्रकट, नौकर का मालिक, पतन का उत्थान, आकाश का पाताल, मृत्यु का जीवन, ठीक है, ईमानदार का बेईमान, भौतिकता का आध्यात्मिकता, बाहर का अंदर, अकाल का सुकाल, अनुलोम का विलोम, अनुलोम का विलोम, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, आकर्षण का विकर्षण, अधुनातन का पुरातन हो जाएगा, आविर्भाव का तिरोभाव, आभ्यंतर का बाह्य, उच्छ्वास का निश्वास, जारज का औरस, हार का जीत, उच्छ्वास का निश्वास हो जाएगा। ठीक है, उद्धत का अनुद्धत, गहरा का उथला, रिजु का वक्र, आयात का निर्यात, उन्मुख का विमुख, अनुकूल का प्रतिकूल होगा, महल का झोपड़ी, नगर का ग्राम, युद्ध का शांति, तलवार का ढाल, तलवार का उपकार का अपकार, अनुरक्ति का विरक्ति, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, स्तुति की निंदा, स्वकीय का परकीय, अनुज का अग्रज, आदर का अनादर या निरादर, उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, एक का अनेक हो जाएगा, पक्ष का विपक्ष हो जाएगा, गुप्त का प्रकट हो जाएगा, सदाचारी का दुराचारी, प्रतिकूल का अनुकूल, स्वर का व्यंजन, सरल का कठिन, अचल का चल हो जाएगा, प्रवृत्ति का निवृत्ति हो जाएगा, मान का अपमान, सार्थक का निरर्थक, मधुर का अमधुर, कर्कश, तीक्ष्ण, कटु, ये सभी, सगुन का निर्गुण हो जाएगा। अभिशाप का वरदान, सूर्यास्त का सूर्योदय, बंधन का मुक्त, सभ्य का असभ्य, मानव का दानव, आदि का अंत, आयात का निर्यात होगा। अभिमानी का निरभिमानी, राजा का रंक, आकाश का पाताल, पतन का उत्थान, उदार का अनुदार होगा, जीवित, जीवित का क्या हो जाएगा, मृत हो जाएगा, बहुमत का अल्पमत, आरंभ का अंत, अलौकिक का अलौकिक, सॉरी लौकिक का अलौकिक, आवश्यक का अनावश्यक, आयात का निर्यात, उत्थान का उत्थान का पतन, अमीर का गरीब, आदि का अंत, आयात का निर्यात, नास्तिक का आस्तिक, अगला का पिछला, आस्तिक का नास्तिक, हर्ष का विषाद, शुभ का अशुभ हो जाएगा। प्राचीन का अर्वाचीन हो जाएगा, अनुकूल प्रतिकूल, सरल का कठिन, स्वर्ग का नरक, राम का रावण, मित्र का शत्रु, राष्ट्र प्रेम को राष्ट्रद्रोह हो जाएगा, मुश्किल का आसान, पराधीन का स्वाधीन, नीरस का सरस, कर्मठ का अकर्मठ, विदेशी का स्वदेशी, दूर का क्या हो जाएगा? पास हो जाएगा, दयालु का निर्दय, असीम का ससीम, अधूरा का पूरा, प्रकाश का अंधकार, अमीर का गरीब, प्रशंसक का निंदक होगा, निर्मल, निर्मल का क्या हो जाएगा? मलिन, उद्यम का आलस्य, महान, महान का क्षुद्र, धूति का अंधकार, स्वार्थ, स्वार्थ का क्या होगा? निस्वार्थ होगा, आचार का अनाचार, अभिज्ञ का अनभिज्ञ और प्रत्यक्ष का परोक्ष हो जाएगा, प्रशंसक का निंदक होगा, पुण्य का पाप, निर्भीक का भयभीत, संस्कृति का असंस्कृति, सदाचार, सदाचार का दुराचार, आकर्षण का विकर्षण, घृणा का प्रेम, निर्माण का विनाश होगा, प्रत्यक्ष का परोक्ष, अपव्यय, अपव्यय का मितव्यय, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, आवरण का अनावरण, गमन का आगमन, आमिष का निरामिष, तिमिर, तिमिर का आलोक हो जाएगा, निर्माण का विनाश, आदरणीय का अनादरणीय, औपचारिक का अनौपचारिक, कदाचार का प्रशंसा, सॉरी कदाचार का देखिए सदाचार, प्रशंसक का निंदक, पराजय का विजय, तिमिर का आलोक हो जाएगा, स्थावर का जंगम, प्राचीन का अर्वाचीन, अनभिज्ञ का अभिज्ञ, कृतज्ञ का कृतघ्न, अतरंग का बहिरंग, राजा का रंक या प्रजा या रानी हो जाएगा। ठीक है, पराजय का विजय होगा, भूषण का दूषण या कुभूषण, महायोगी का महाभोगी, वरदान का अभिशाप, स्थावर का जंगम, संगठित का असंगठित हो जाएगा। शाश्वत, शाश्वत का क्या हो जाएगा? क्षणिक हो जाएगा, शाश्वत का क्षणिक, आचार का अनाचार, आर्द्र का शुष्क, वक्र, वक्र या कुटिल का ऋजु होगा, आह्वान का विसर्जन हो जाएगा। ठीक है, संगठित का असंगठित, हानि, हानि का लाभप्रद, हानिप्रद का लाभप्रद, औपचारिक का अनौपचारिक, कदाचार का सदाचार, उत्पत्ति का अधिपत्य का इसका हो जाएगा। ठीक है, परुष का कोमल, आसक्त का विरक्त हो जाएगा, उपजाऊ का उसर, उत्थान का पतन, उल्लास, उल्लास का नैराश्य, मुख का वाचाल, हर्ष का विषाद और अज्ञ का विज्ञ, अधतन का पुरातन, अजय का जय हो जाएगा, पाश्चात्य का पौरसत्य, पौर्वात्य और दिवस का विभावरी हो जाएगा, विजय का पराजय, अवाचीन का प्राचीन, नवीन का अर्वाचीन, तो यहाँ नवीन का अर्वाचीन हो जाएगा, जंगम, स्थावर का जंगम, गमन का आगमन हो जाएगा, निर्लज का सलज हो जाएगा, अनंत का अंत, अधूरा का पूरा, अपर्ण, अपर्ण सॉरी <laughs> अर्पण का, ठीक है, अर्पण का क्या हो जाएगा? ग्रहण हो जाएगा, आम का खास हो जाएगा, चांचल्य का स्थैर्य हो जाएगा, गमन का आगमन, मौन का मुखर, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, संपन्न का विपन्न, विस्तार का संक्षेप, गरिमा का लघिमा, मौखिक का लिखित हो जाएगा। मृदुल, मृदुल का रुक्ष हो जाएगा। कलुष का निष्कलुष कलुष हो जाएगा, कलुष का निष्कलुष। चिरंतन का नश्वर, संन्यासी का गृहस्थ, स्वकीया का परकीया, एकाधिकार का सर्वाधिकार हो जाएगा। साक्षर का निरक्षर, उत्कर्ष का अपकर्ष, मितव्ययी का अपव्ययी, इहलोक का परलोक, सज्जन सर्जन का दुर्जन, कृत्रिम का प्राकृतिक, श्री गणेश का इति श्री, मौखिक का लिखित हो जाएगा। अनाथ का सनाथ, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ और सकारात्मक का नकारात्मक, अध का इति, उर्वर का अवसर, थोक का परचून, भूषण, भूषण का दूषण हो जाएगा। हे का ग्राह, ऋणात्मक का धनात्मक, सृष्टि का प्रलय, धर्म का अधर्म, मुख का वाचाल, अर्वाचीन का प्राचीन, मानव का दानव, आकर्षण का विकर्षण, अल्पसंख्यक का बहुसंख्यक, लजीला, लजीला का बेशर्म हो जाएगा, प्रफुल्ल का मलान, उदार का अनुदार, सुमति का कुमति हो जाएगा, नूतन, नूतन का पुरातन हो जाएगा, ग्राम्य का नगर हो जाएगा, शोषक का पोषक हो जाएगा, कृतज्ञ का कृतघ्न हो जाएगा, विपत्ति का संपत्ति, अनुराग का विराग, दक्षिण का वाम, आशा का निराशा, परोक्ष का परोक्ष का प्रत्यक्ष, क्षणिक, क्षणिक का शाश्वत हो जाएगा, औदार्य का अनादार्य हो जाएगा, मुख्य का गौड़, महान का क्षुद्र, धनवान का अकिंचन, उद्धत का अनुद्धत, सौम्य या विनीत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। मौलिक का अनुदित, मुख का वाचाल, अनभिज्ञता का भिज्ञता, समास का व्यास, निजी का सार्वजनिक, अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा, हार का जीत होगा, स्वतंत्रता पूर्वक दा, का दासता पूर्वक, अनुज का अग्रज, मुख का वाचाल, यथार्थ, यथार्थ का कल्पना हो जाएगा, गुरुता का लघुता, करुण का निर्दयी और सशक्त का अशक्त, क्षर, क्षर का अक्षर, स्थूल का सूक्ष्म, अक्कड़ का भद्र, गंभीर का गंभीर का मुखर हो जाएगा, अनुरक्ति का विरक्ति, वैकल्पिक, वैकल्पिक का अनिवार्य, निजी का सार्वजनिक हो जाएगा, स्थूल काय का कृष्ण काय और संकीर्णता का उदारता, उपकार का अपकार, गौरव का लाघव, उपादेय का अनुपादेय हो जाएगा। ये हो गया था ना। यथार्थ का कल्पना, गुरुता का लघुता, करुण का निर्दयी, सशक्त का अशक्त, क्षर का अक्षर, स्थूल का सूक्ष्म, अक्षर का भद्र और गंभीर का मुखर हो जाएगा। मुख्य का गौड़, कृष का स्थूल, महान का तुच्छ, संधि का विग्रह, धनवान का धनहीन या किंचन, न्यून का अधिक, विकास का ह्रास हो जाएगा। सामूहिक का एकांकी, आविर्भाव का तिरोभाव हो जाएगा, आविर्भाव का तिरोभाव, मिथ्या का सत्य, ह्रास का विकास हो जाएगा। नेक्स्ट है विकास का ह्रास, उद्दत का सौम्य या विनीत, उपकार का अपकार, आगत का अनागत, सापेक्ष का निरपेक्ष हो जाएगा।
भौतिकवादी का अध्यात्मवादी हो जाएगा, निसार का संसार, ठीक है, नीरत का विरत हो जाएगा, क्रिया का प्रतिक्रिया, काल्पनिक का वास्तविक, तांडव का लास्य, यवन का जरा, मधुर का कटु, सदय का निर्दय। इधर सापेक्ष का निरपेक्ष, आगत का अनागत हो गया, उपकार का अपकार, स्मरण का विस्मरण, अर्थ का इति और प्रशंसा का निंदा, अनुकूल का प्रतिकूल हो जाएगा, सदय का निर्दय हो जाएगा। सुधासिक्त का विषाक्त होगा, सामिष का निरामिष, व्यय का आय, संयोग का वियोग हो जाएगा, मधुर का अकटुक या कटु होगा। सूक्ष्म, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा, ठीक है, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा। विघटन का संगठन, विकास का ह्रास, उपेक्षा का अपेक्षा, गरिमा, गरिमा का लघिमा, अनायास का सायास, आर्द्र का शुष्क, आविर्भाव का तिरोभाव, तिमिर का ज्योति हो जाएगा। गत्यात्मक का स्थिर, मित्रता का शत्रुता, सुधा का हलाहल, औपचारिकता का अनौपचारिकता, संग्रह का त्याग, मंथर का तीव्र, गरिमा, गरिमा का लघिमा, उपेक्षा का अपेक्षा हो जाएगा। इति का अर्थ, खेचर का भूचर, खेचर का भूचर, जंगम का स्थावर, अति का अल्प, रुक्ष, रुक्ष का स्निग्ध, रुक्ष का स्निग्ध, ब्रह्म का जीव, बहिरंग का अतरंग, अंतरंग, उपेक्षा का अपेक्षा, विकास का ह्रास, स्वाधीनता का पराधीनता, अनायास का सायास, तन्वी का स्थूल, इति, इति का अर्थ, दृश्य का अदृश्य हो जाएगा, करुण का निर्दयी, सुधा का हलाहल, व्यास का समास, अनायास का सायास और ह्रास का विकास, संग्रह का विग्रह, कृत्रिम का प्राकृतिक हो जाएगा। ब्रह्म का जीव होगा, बहिरंग का अंतरंग होगा, अधुनातन का पुरातन, आशा का निराशा, अनुरक्ति का विरक्ति, अज्ञ का विज्ञ, उन्नति का अवनति, पुरुष का स्त्री, प्राचीन का अर्वाचीन हो जाएगा। अनिवार्य का वैकल्पिक, मुख का वाचाल, समष्टि का विष्टि, समष्टि का व्यष्टि, अनुलोम का विलोम, स्वार्थी का प्रार्थी, विख्यात का कुख्यात, विनीत का धृष्ट या अशिष्ट हो जाएगा। कृत्रिम का प्राकृतिक, सामूहिक का व्यक्तिगत, आदर्श का यथार्थ, परोक्ष का प्रत्यक्ष, मलिन, मलिन का निर्मल, करुण का निष्ठुर, अवनत का उन्नत, संकल्प का विकल्प हो जाएगा। विनीत का धृष्ट या अशिष्ट हो जाएगा, नीरस का सरस हो जाएगा, अज्ञ का विज्ञ हो जाएगा, यथार्थ का कल्पित, कटु का मृदु, ओजस्वी का ओजहीन, निस्तेज हो जाएगा। अर्पण का ग्रहण, संकल्प का विकल्प, श्वेत का श्याम, सूक्ष्म का स्थूल, समर्थन का विरोध, नीरस का सरस, जड़ का चेतन, कृतघ्न का कृतज्ञ हो जाएगा। आकर्षण का विकर्षण, करुणा का निर्ममता, सम्मुख का विमुख या प्रतिकूल, सकारात्मक का नकारात्मक, आकर्षण का अनाकर्षण, लक्षण का कुलक्षण, संक्षेपण का विस्तारीकरण, तीक्ष्ण का कुंठित, निंद का वंद्य, विनीत का अविनीत या दुर्विनीत या अखड़, अज्ञ का विज्ञ, प्राचीन का अर्वाचीन, समष्टि का व्यष्टि, विकास, विकास का ह्रास, औपचारिक का अनौपचारिक, प्रशंसक का निंदक, दृश्य, दृश्य का अदृश्य, विस्तृत का संक्षिप्त, अवशेष का निःशेष, स्वकीय का परकीय, विशेष का समान, अदोष का सदोष, तीक्ष्ण, तीक्ष्ण का कुंठित, श्वास का उच्छ्वास, त्रिकुटी का भ्रिकुटी, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ, घना का विरल, प्रत्यय का उपसर्ग, राजा का रंक, रानी या प्रजा, उद्धत का भिन्नत। कुरूप, कुरूप का क्या हो जाएगा? सुरूप, कुरूप का हो जाएगा सुरूप, थोक का खुदरा, अनिवार्य का वैकल्पिक, आदृत का अनादृत, निषिद्ध का विहित, स्वकीय का परकीय, अतिथि का अतिथेय, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का परोक्ष हो जाएगा, अनभिज्ञ का विज्ञ हो जाएगा, अनंत का शांत या ससीम हो जाएगा, अपेक्षा का उपेक्षा हो जाएगा, जंगम का अस्थावर, तुच्छ, तुच्छ का महान हो जाएगा, सावधान का असावधान होगा, सुलभ का दुर्लभ, अक्षर का अक्षर हो जाएगा, पंडित का मूर्ख, कुसुम का पत्थर, कंटक, वज्र हो जाएगा, आग्नेय का वायव्य, अभिसरण का अपसरण, आग्नेय का वायव्य हो जाएगा। ठीक है, अधिकृत का अनाधिकृत, अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो गया, विपुल, विपुल का स्वल्प, नित्य का अनित्य, उन्मुख का विमुख, अनुराग का विराग, उन्नयन, उन्नयन का क्या हो जाएगा? अ अवनयन, आरोहण का अवरोहण, आहत का अनाहत हो जाएगा। आगे देखेंगे, सामिष का निरामिष हो जाएगा, संक्षेपण का विस्तारीकरण, कुरूप का सुरूप, अज्ञ का विज्ञ, इहलोक का परलोक, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा, अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, अपेक्षित का अनपेक्षित, अश्लील का श्लील हो जाएगा, अस्तित्व का अनस्तित्व हो जाएगा, अंधकार का प्रकाश, अनाहुत का आहुत हो जाएगा। अनधिकृत सॉरी अनधिकार है तो अनधिकार का साधिकार होगा, अस्तेय का अस्तेय, अभिव्यक्त का क्या हो जाएगा? अनभिव्यक्त हो जाएगा, अर्जित का अनर्जित, अपना का पराया, असन का अनशन, अव्यय, अव्यय का निर्वय हो जाएगा, अधोमुखी, अधोमुखी का ऊर्ध्वमुखी होगा, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी हो जाएगा, ओजस्वी का, ओजस्वी का कांतिहीन हो जाएगा, अपशकुन का शकुन, अत्यधिक का अत्यल्प, अर्वाचीन का प्राचीन अभिज्ञ का अज्ञ, अज्ञ का विज्ञ, अभिज्ञ या अभिज्ञ या विज्ञ, तीन चीजें हैं, अभिज्ञ, विज्ञ या विज्ञ, अनभिज्ञ हो जाएगा इसका, ठीक है। अधोमुखी का ऊर्ध्वमुखी हो गया, आर्स का अनार्स, आपूरित का रिक्त, आवर्षण का अनावर्षण, उन्नयन का अवनयन, उज्ज्वल का धूमिल, ऊर्ध्व का अध, ऋजु का ऋजु का वक्र, ठीक है। आगे देखेंगे अभिज्ञ, भिज्ञ या विज्ञ, अन का इसका अनभिज्ञ हो जाएगा। अनभिज्ञ क्या? अभिज्ञ या भिज्ञ होगा, इसको ध्यान रखिएगा, ये कंफ्यूजन वाले हैं तो इसको देख लीजिएगा। अनभिज्ञ का अभिज्ञ या भिज्ञ होता है। अल्पज्ञ का बहुयज्ञ या सर्वज्ञ कह लीजिए। अर्थ का इति, अनुरक्ति का विरक्ति, औनत का उन्नत, अमित का अमित का परिमित होता है, अधिकृत का अनधिकृत होता है, अनुलोम का प्रतिलोम, अलभ्य का लभ्य, अपव्यय का मितव्यय, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, औनी का अंबर होता है तो अवर का प्रवर होगा, ठीक है, रिजु का वक्र होगा, उपार्जित का अनुपार्जित होगा, निषिद्ध, निषिद्ध का विहित हो जाएगा। तीक्ष्ण का कुंठित, एकल का बहुल होगा, अनुग्रह का विग्रह, अनिवार्य का ऐच्छिक, अनुकूल का प्रतिकूल, आवृत्त का अनावृत्त, आशा का निराशा, आगत का अनागत, आमिष का निरामिष होगा, अर्ध का पूर्ण हो जाएगा, अग्रज का अनुज, अमृत का विष, अनुरूप का प्रतिरूप, अर्जन का व्ययन, अर्जन का व्ययन, अमर का मर्त्य और अश्लील का श्लील, अनुरक्त का विरक्त, आदर का निरादर, आदि का अंत, आर्द्र का शुष्क, आचार का अनाचार, आवेशित का अनावेशित, आवाहन का विसर्जन, आसक्त का विरक्त हो जाएगा, आकाश का पाताल हो जाएगा और अनुरक्त का विरक्त। नेक्स्ट देखेंगे आवरण का अनावरण, आकलन का विकलन, आविर्भाव का तिरोभाव, आवर्तक का विवर्तक, अभ्यंतर का बाह्य, ईप्सित का ईप्सित का अनिश्चित, उथला का गहरा, कुटिल का ऋजु, कर्कश का मधुर, कृत्रिम का प्राकृतिक, कौटिल्य का आर्जव होगा और कृष का हष्ट पुष्ट, कृतज्ञ का कृतघ्न, गौण का मुख्य हो जाएगा, उद्दत का विनीत और कृपण का उदार, कृपण का दाता या अनुदार, उक्त का अनुक्त, नया का पुराना, उपजाऊ का उसर, उत्तरीय का अधो वस्त्र, गम्य का अगम्य, गति का मंद, गाढ़ा का पतला, गुप्त का प्रकट, गुण का दोष, गौरव का लाघव, गमन का आगमन हो जाएगा, उत्थान का पतन, उल्लास का नैराश्य, उद्यम का आलस्य, उपतया का उपत्यका, उपत्यका का अधित्यका, उदय का अस्त, उन्मूलन का रोपण, उन्मीलन का निमीलन होगा, गमन का आगमन, ग्रस्त का मुक्त।
गणतंत्र का राजतंत्र, घृणा का प्रेम, चिरंतन का नश्वर, चोर, चोर का साह, छिछला, छिछला का क्या हो जाएगा? गहरा, जड़ का चेतन, उन्मीलन का निमीलन, उदात्त का अनुदात, उदार का अनुदार, उत्कर्ष का अपकर्ष, उम्मीद का मायूसी होगा, उपकार का अपकार, उत्तरायण का क्या होगा? दक्षिणायन। ठीक है, जड़ का चेतन हो जाएगा, जोड़ का घटाव हो जाएगा, ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा, जारज, जारज का औरस, जटिल का सरल, जंगम, जंगम का स्थावर हो जाएगा, तामसिक का सात्विक होगा और तिमिर का आलोक, तीक्ष्ण का, तीक्ष्ण का मंद, तृष्णा का वितृष्णा, दयालु का निर्दय, दीर्घायु का अल्पायु, दिवस का विभावरी होगा, उपकार का अपकार, उत्तरायण का दक्षिणायन, उपमेय का अनुपमेय होगा, उपयोग का निरुपयोग, अनुपयोग और दुरुपयोग होगा, एकता का अनेकता होगा, ऐहिक का पारलौकिक, ऋजुता का वक्रता हो जाएगा, रित, ऋतु का अनृत या झूठ कह लीजिए, रिजु का वक्र, कथित का अकथित, धुति, धुति का अंधकार होगा, धनी का निर्धन या दरिद्र होगा, निष्कलुष का कलुष हो जाएगा, नष्ट, नष्ट का सर्जन होगा, नवीन का प्राचीन, निंदा का स्तुति हो जाएगा, निर्बल का सबल हो जाएगा, निरामिष का, निरामिष का आमिष हो जाएगा, निर्भीक का, अच्छा इधर अभी बाकी है, निर्भीक का, निर्भीक का क्या हो जाएगा? कायर, ठीक है, कायर या कातर, निर्दय का सदय, निषिद्ध का विहित, और इधर देख लीजिए मूर्धनी का जीवंतता, मूर्धनी का जीवंतता, मित व्यय का अपव्यय, मुख का वाचाल, मौन का मुखरता, मधुर का तीक्ष्ण या कटु, महात्मा का दुरात्मा, योग का भोग हो जाएगा, यथार्थ का कृत्रिम हो जाएगा। ठीक है, नश्वर, नश्वर का क्या हो जाएगा? शाश्वत हो जाएगा, निर्मल का मलिन हो जाएगा, न्यून का, न्यून का क्या हो जाएगा? अधिक हो जाएगा, परिसीमन का क्या होगा? असीमन हो जाएगा, प्रफुल्ल का म्लान हो जाएगा, प्रतिकूल का अनुकूल, पाश्चात्य का परसत्य हो जाएगा, प्रचुर का अल्प हो जाएगा, प्रचुर का, योगी का भोगी हो जाएगा, राग का द्वेष हो जाएगा, राग का विराग हो जाएगा, राजा का रंक हो जाएगा, राजा का रानी, रंक और प्रजा हो जाएगा, रथी, रथी का बीरथ हो जाएगा, लोक, लोक का परलोक हो जाएगा, और लाघव का क्या हो जाएगा? विस्तार या गौरव हो जाएगा। नेक्स्ट है परुष का कोमल हो जाएगा, प्रभावी का अप्रभावी, निष्प्रभावी और प्रभाव शून्य, ये सभी होते हैं। परिश्रम का विश्राम हो जाएगा, प्रच्छन्न का प्रतिपन्न हो जाएगा, प्रसारण का आकुंचन, और पृथ्वी का आकाश हो जाएगा। प्राचीन का अर्वाचीन हो जाएगा, नवीन दोनों होगा। लौकिक का अलौकिक होगा, वक्ता का श्रोता हो जाएगा, व्यास, व्यास का समास हो जाएगा, विमुख का उन्मुख होगा, वृद्धि का क्या होगा, क्षय हो जाएगा, विकीर्ण का एकत्र हो जाएगा, विराट का क्षुद्र हो जाएगा, वैमनस्य का सौमनस्य हो जाएगा, परमार्थ का, परमार्थ का क्या होगा, स्वार्थ हो जाएगा, प्रत्यक्ष का परोक्ष हो जाएगा, पुष्ट का छिन्न हो जाएगा और पोषक का, पोषक का शोषक हो जाएगा, पृथक का संयुक्त हो जाएगा, बंधन का मुक्ति हो जाएगा, बहिरंग का अंतरंग हो जाएगा, अंतरंग हो जाएगा, विग्रह, विग्रह का संधि, व्यष्टि का समष्टि, वादी का क्या होगा, प्रतिवादी, विश्लेषण का संश्लेषण हो जाएगा, शीत का उष्ण हो जाएगा, शाश्वत का क्षणिक हो जाएगा, शुष्क का आर्द्र हो जाएगा, भूगोल, भूगोल का क्या होगा, खगोल हो जाएगा, मूर्त का अमूर्त होगा, मशीर्ण का रुक्ष हो जाएगा, महान का तुच्छ हो जाएगा, महान का क्षुद्र भी हो जाएगा, श्वेतांबर का दिगंबर, शुक्ल का कृष्ण, शोषक का पोषक, सम का क्या होगा, विषम हो जाएगा, सुप्त, सुप्त का जागृत या जागृत हो जाएगा। आगे देखेंगे सम्मुख, सम्मुख का विमुख हो जाएगा, स्वर्ग, स्वर्ग का नरक हो जाएगा, सूक्ष्म, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा, स्वाधीन का पराधीन, सन्मार्ग का कुमार्ग, समष्टि का व्यष्टि होगा, सत्कार का तिरस्कार होगा, सरल का कठिन हो जाएगा, स्थूल का सूक्ष्म तन्वी दुर्बल हो जाएगा, स्थावर का जंगम होगा, ह्रास का वृद्धि होगी, हर्ष का विषाद होगा, क्षणिक, क्षणिक का शाश्वत होगा, श्री गणेश का इति श्री हो जाएगा। सुसुप्ति का देखेंगे तो ये जागृति, सुसुप्ति का जागृत, सृष्टि का प्रलय, साहचर्य का अलगाव, स्वप्न का जागरण हो जाएगा, स्पृश्य का अस्पृश्य, सकाम का निष्काम हो जाएगा, स्तुत्य का हे हो जाएगा, आदान का प्रदान हो जाएगा, आवर्तक का अनावर्तक हो जाएगा, सदाचार का कदाचार, गौरव का लाघव, अमृत का विष, अनुरक्ति का विरक्ति, आधुनिक का प्राचीन हो जाएगा, अनुग्रह का क्या होगा, विग्रह हो जाएगा, स्तुत्य, स्तुत्य का हे हो जाएगा, सगुण का निर्गुण हो जाएगा, संतोष का असंतोष, स्वधर्म का परधर्म हो जाएगा, संपन्नता का निर्धनता हो जाएगा, संकीर्ण का विकीर्ण या विस्तीर्ण हो जाएगा, स्वार्थ का निस्वार्थ या परमार्थ हो जाएगा, सौम्य का उग्र हो जाएगा, अनुग्रह का विग्रह, प्रथम का अंतिम और नैसर्गिक का कृत्रिम हो जाएगा, समष्टि का व्यष्टि हो जाएगा, उत्तर का, उत्तर का प्रश्न भी होगा, दक्षिण भी होगा और पूर्व भी होगा। सफल, सफल का असफल या विफल या निष्फल, ये सभी हो जाएगा। ठीक है, स्वार्थ हो गया, सौम्य हो गया, सौम्य का उग्र, संकीर्ण का विस्तीर्ण, समास का व्यास, विग्रह या खंड, संयोग का वियोग, स्वजाति का विजाति, संधि का विग्रह, ठीक है, लाभ का हानि, शाश्वत का क्षणिक, अनुकूल का प्रतिकूल, अनैक्य का ऐक्य हो जाएगा, अनावृत का आवृत, अधिकारी का अनाधिकारी, अनुलोम का प्रतिलोम, अनुग्रह का विग्रह, अपव्यय का मितव्ययी, अति का अल्प, अर्थ का इति और अर्पण का क्या हो जाएगा? ग्रहण, संधि का विग्रह, साधु का साधु का असाधु हो जाएगा, सापेक्ष का निरपेक्ष, सजल का निर्जल, सामान्य का विशिष्ट, सुलभ का दुर्लभ और स्मरण का विस्मरण, स्तब्ध का अस्तब्ध हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, सहयोगी का प्रतियोगी हो जाएगा, स्वर्ग का नरक हो जाएगा और अवलंब का निर्लंब हो जाएगा, असीम का ससीम हो जाएगा, अकाल का सुकाल या हरियाली, औनी का अंबर, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, अर्वाचीन का प्राचीन, अतरंग का बहिरंग, अल्पज्ञ का बहुयज्ञ, अनुराग का विराग हो जाएगा, अभिसरण का अपसरण हो जाएगा, अतल का बीतल हो जाएगा, अनृत्य का रित हो जाएगा, अवज्ञा का आज्ञा पालक हो जाएगा, अभिमुख का प्रतिमुख हो जाएगा, अचिंतनीय का चिंतनीय, अश्लील का सलील, अनुमत का अन्न अनुमत का हो जाएगा, अस्तेय का सतेय हो जाएगा, अवगत का अनवगत, अविकृत का विकृत, अध्यय स्वाय का अनध्यय स्वाय, अर्पित का ग्रहित, अलभ्य का लभ्य या प्राप्य हो जाएगा, अंतर साक्ष्य का बहिर्साक्ष्य हो जाएगा, अभिसरण का अपसरण हो गया, अनुदार का उदार, अनंत का अंत हो जाएगा, अर्जन का व्ययन हो जाएगा, अधोलिखित का ऊपरी लिखित हो जाएगा, निम्नलिखित का ऊपरी लिखित हो जाएगा, अनुज का अग्रज हो जाएगा, अनुज का अग्रज, अल्पायु का दीर्घायु, अंधेरा का उजाला, अगला का पिछला, अचल का सचल, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, अभिमानी का निरभिमानी, अपेक्षा का उपेक्षा, अनुरक्ति का विरक्ति, अरुचि का सुरुचि, अमावस्या का पूर्णिमा, अल्पकालीन का दीर्घकालीन, अपमान का सम्मान, अनातप का आताप, अभ्यस्त का अनभ्यस्त हो जाएगा, अधुनातन का पुरातन, अनुरक्त का विरक्त, अचेतन का चेतन, अवरोध का अनअवरोध हो जाएगा, अवनत का उन्नत हो जाएगा, अंदर का बाहर हो जाएगा, अक्षत का छत हो जाएगा, अपेक्षा का उपेक्षा, अनभिज्ञ का भिज्ञ, अत्यंत का अन अत्यंत, अत्यंत का अंत्यंत होगा, अपकार का उपकार, अवरोह का आरोह, अनाहुत का आहुत, अधिक का न्यून, अग्र का पक्ष हो जाएगा, पक्ष, अधूरा का पूरा, अधोगामी का ऊर्ध्वगामी, अधित्यका का उपत्यका, आकर्षण का विकर्षण, अस्वीकार का अंगीकार या स्वीकार, असावधान का सावधान, अभिव्यक्त का अनभिव्यक्त।
और अधर्म का सधर्म, और अनुनासिक का निर अनुनासिक हो जाएगा, अघोष का सघोष या घोष, अकर्मक का सकर्मक होगा, अनुरूप का प्रतिरूप, आलसी का क्या हो जाएगा, कर्मण या कर्मठ हो जाएगा, आस्था का अनास्था, अस्तित्व का अनस्तित्व, अल्पसंख्यक का बहुसंख्यक हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देखेंगे, आध्यात्मिक का भौतिक, आक्रमण का प्रतिरक्षा हो जाएगा, आत्मावलंबी का परावलंबी, आयोजन का वियोजन, आर्द्र का शुष्क, आरूढ़ का अनारूढ़ हो जाएगा, आवर्तक का विवर्तक हो जाएगा, ईप्सित का अनिप्सित होगा, ईश्वर का जीव होगा, ईश्वरवादी का अनीश्वरवादी, इहा का अनिहा, ईश का अनिश, उत्तम का उत्तम का अधम हो जाएगा, उदय का अस्त हो जाएगा, उपमेय का अनुपमेय, उच्छ्वास का अनुस्वच्छ हो जाएगा, उद्धत का विन्नत, उन्नयन का अवनयन हो जाएगा, उन्मुख का विन्मुख, उन्मुख का विमुख हो जाएगा, उत्कर्ष का अपकर्ष, उन्मूलन का आरोपण हो जाएगा, आवर्तक का विवर्तक हो जाएगा, आविर्भाव का तिरोभाव, आगामी का विगत होगा, आचार का अनाचार होगा, आकांक्षा का अनाकांक्षा, आवरण, आवरण का निरावरण, आपद का निरापद, आरोहण का अवरोहण हो जाएगा। नेक्स्ट है आवाहन का विसर्जन होगा, आपूरित का रिक्त, अवर्षण का अनावर्षण, आहार का निराहार, आकीर्ण का विकीर्ण, आकार का निराकार होगा, उत्कर्ष का अपकर्ष, उन्मूलन का आरोपण, उन्नति का अवनति, उत्थान का पतन, ऊपरी का अध, उदयांचल का अस्तांचल, उत्तरायण का दक्षिणायन होगा, उत्पत्ति का विनाश होगा, उल्लास का अवसाद होगा, उत्तेजित का उत्तेजित का समित होगा, उदासीन का आसक्त होगा, उष्ण उष्ण का शीतल, उपचार का अपचार, उद्गम का विलोपन होगा, अकीर्ण का विकीर्ण, आकार का निराकार, आकुंचन का प्रसारण और आडंबर का निराम निराडंबर, आदृत का निरादृत, आग्रह का दुराग्रह, आधिक्य का अनाधिक्य हो जाएगा, अभ्यंतर का बाह्य या बाहर होगा, अर्जित का अनर्जित होगा, आक्रामक का अनाक्रामक या आक्रांत होगा, आत्मनिर्भर का अनुजीवी, पराश्रित परजीवी होगा, आकाश का पताल, आहत का अनाहत, इष्ट का अनिष्ट होगा, उद्र का अध या अधर, उष्मा का शीतलता, औदार्य का अनौदार, औपचारिक का अनौपचारिक, कृश का पुष्ट, क्रूरता का करुणा, क्रमहीन का क्रमबद्ध हो जाएगा। इहलोक का परलोक, इंद्रिय गोचर का इंद्रिय इंद्रियातीत, ईद का मुहर्रम, कीर्ति का अपकीर्ति, करुण का निष्ठुर, कर्कश का मधुर होगा। क्रमहीन का क्या हो जाएगा? क्रमबद्ध हो जाएगा। कोलाहल का क्या हो जाएगा? कोलाहल का नीरवता, शांति, कलंकित का निष्कलंक, कुव्यवस्था का सुव्यवस्था, सुकाम का निष्काम, कुरूप का सुंदर या स्वरूप, कर्मण्यता का अकर्मण्यता हो जाएगा, कुमारी का विवाहित, कृतज्ञ का कृतघ्न, गुण का दोष, गे का अगे, गुणाढ्य का गुणहीन, ग्राह्य का त्याज्य, गोपनीय का प्रकाशनीय, गरिमा का लघिमा, ग्राम का नगर होगा, गति का अवरोध हो जाएगा। कृष्ण का श्वेत होगा, कुलदीप का कुलांगर होगा, कुसुम का वज्र होगा, क्रोध का क्षमा, कलयुग का सतयुग, कृत्रिम का स्वाभाविक या प्राकृतिक, कर्मठ का अकर्मठ, खगोल का भूगोल होगा। गति का अवरोध, गृहीत का त्यक्त या अर्पित, ग्रंथित का ग्रंथित का विकीर्ण, गुरुत्व का लघुत्व, गूढ़ का प्रकट हो जाएगा। गणतंत्र का राजतंत्र, घना का विरल हो जाएगा, घातक घातक का रक्षक हो जाएगा। घटक का समुदाय, घरेलू का बाहरी, घटाना का क्या होगा? बढ़ाना, चातुर्य का मूर्खता, चेतन का अचेतन, चिरंजीवी का अल्पजीवी, चित्त का अचित्त, च्युत का अच्युत, खगोल का भूगोल, खिलना का मुरझाना, ख्यात का अख्यात, खग का क्या होगा? मृग, खंडन का मंडन, खेचर का भूचर और खा, खास का आम हो जाएगा। गुप्त का प्रकट हो जाएगा। ग्रहिता का दाता, गहरा का छिछला, गमनीय का अगमनीय, गत का आगत, गण्य का नगण्य, गमन का आगमन, गंभीर का चंचल हो जाएगा। चिंता का प्रसन्नता, चरित्रवान का चरित्रहीन हो जाएगा, छंदबद्ध का छंद मुक्त होगा, छुटकारा का बंधन, छल का निश्चल, छादन का प्रकाशन हो जाएगा, छाया का आतप हो जाएगा, छाह का धूप, छद्म का निश्चलता हो जाएगा, ज्योतिर्मय का तमोमय हो जाएगा, ज्येष्ठ का कनिष्ठ, जटिल का सरल और जड़ का चेतन हो जाएगा, गंभीर का चंचल, गौरव का लाघव, गगन का धरा, गौड़ का मुख्य या प्रधान, ग्रस्त का मुक्त, गरल का सुधा, गुरु का शिष्य या चेला हो जाएगा। नेक्स्ट है ज्वार का भाटा हो जाएगा, जंगम का अस्थावर हो जाएगा, जागृत का सुसुप्त हो जाएगा, जागरण का निद्रा और जल का थल, जन्म का मृत्यु हो जाएगा, दूषित का शीत हो जाएगा, दंड का पुरस्कार या क्षमा कह लीजिए, दूर का पास, दिव्य का लौकिक या अदिव्य, दृढ़ का दोलायमान, दूरदर्शिता का अदूरदर्शिता, द्वैत का अद्वैत, द्रुत का मंथर, दरिद्र का संपन्न, दास का स्वामी, द्रव का ठोस हो जाएगा, जल का जल का थल हो जाएगा, जागरण का निद्रा, जन्म का मृत्यु, जीवन का मरण होगा, जीवित का मृत्यु हो जाएगा, जननी का जनक हो जाएगा, ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा। ठीक है, इधर देख लीजिए, द्वैत का अद्वैत, द्रुत का मंथर, दरिद्र का संपन्न, दास का स्वामी, द्रव का ठोस, दुर्दिन का सुदिन, दुर्योग का सुयोग और दुर्भाग्य का सौभाग्य हो जाएगा।
ठीक है। अब जननी का जनक हो जाएगा, ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा, जितेंद्रिय का इंद्रियासक्त हो जाएगा, जय का पराजय हो जाएगा, ज्योति का तम हो जाएगा, जागृति का सुसुप्ति हो जाएगा, झूठ का झूठ का सच हो जाएगा, झोपड़ी का महल हो जाएगा, झंकृत का निस्तंभ हो जाएगा, टकसाली का समान हो जाएगा, टीका का भाष्य हो जाएगा, ठोस का तरल, डिग का अडिग हो जाएगा, दृश्य का क्या हो जाएगा? अदृश्य, देवर का जेठ हो जाएगा, दमित का उत्तेजित होगा, दुखांत का सुखांत, दैत्य का देव, दक्षिण का वाम या उत्तर, दुष्कृति का सुकृति हो जाएगा, ढंग का बेढंग या कुढंग कह लीजिए, ढाढ़स का त्रास, ढीठ का विनम्र, ढालू का समतल, तर्कपूर्ण का तर्कहीन हो जाएगा, ताप का शीत हो जाएगा, तिमिर का प्रकाश हो जाएगा, दीर्घकाय का कृशकाय, दुर्लभ का सुलभ, दानी का कृपान, दानी का कृपन, ठीक है, कृपन, और देह का अदेह हो जाएगा, दीर्घायु का अल्पायु, देह का विदेह, देन का लेन हो जाएगा, तिमिर का प्रकाश हो जाएगा, तुच्छ का महान, तीक्ष्ण का तीक्ष्ण का मंद या कुंठित हो जाएगा, तमासिक का सात्विक, तृष्णा का तृप्ति, तीव्र का मंद, तुकांत का अतुकांत हो जाएगा, देन का लेन, देह का अदेय, दुष्प्राय का सुप्राय हो जाएगा, दाता का याचक हो जाएगा, ध्वंस का निर्माण, धीर का अधीर और धनी का निर्धन हो जाएगा, दीर्घ का ह्रस्व हो जाएगा, देवता का दानव हो जाएगा, धार्मिक का अधार्मिक हो जाएगा, धीरोत्तात का धीरोदत्त हो जाएगा। नेक्स्ट है धृष्ट का विनम्र या विनीत हो जाएगा, धवल का श्याम, दृढ़ता का अधीरता हो जाएगा, ध्रुव का अस्थिर, धैर्य का अधैर्य, नूतन का पुरातन हो जाएगा, निज का पर हो जाएगा, पोषित का अपोषित, परलोक का इहलोक हो जाएगा, प्रवृत्ति का निवृत्ति हो जाएगा, पाश्चात्य का पाश्चात्य का परवात्य हो जाएगा, पराजय का जय, पराजय का जय हो जाएगा, परुष का स्त्रीत्व हो जाएगा, पृष्ठ का अग्र, पूर्वाहन का अपराहन, परास्त का विजित, पलवन, पलवन का संक्षेपण, प्रच्छन्न का प्रतिपन्न होगा, नूतन का नूतन का आपका हो जाएगा पुरातन, निद्रा का अनिद्रा, जागरण या जागृत कह लीजिए, नौकर का मालिक, निर्माण का विध्वंस या विनाश, निर, निरुग्नता का रुग्णता, न्यून का अधिक हो जाएगा, निर्दोष का सदोष हो जाएगा, निर्मल का मलिन, नगद का उधार, नर का नारी, नख का सिख हो जाएगा और नत का उन्नत हो जाएगा, पक्षपात का निष्पक्ष हो जाएगा, प्रखर का मंद हो जाएगा, परार्थ का स्वार्थ हो जाएगा, पुष्ट का छिन्न हो जाएगा, प्रधान का गौण हो जाएगा, गौण, ठीक है, प्रधान का गौण हो जाएगा।
परिश्रम का विश्राम हो जाएगा, प्रदत्त का आदत हो जाएगा, प्राची का प्रतीची हो जाएगा, प्रत्यक्ष का परोक्ष हो जाएगा, प्रयोग का अप्रयोग हो जाएगा, पतनो उन्मुख का विकासो उन्मुख हो जाएगा, नत का उन्नत हो जाएगा, नेकी का बदी, निषिद्ध का विहित, निर्बुद्धि का क्या होगा? बुद्धिमान होगा, निंद का वंद, निरुद्ध का अनिरुद्ध होगा, निर्भीक का भयभीत हो जाएगा। ठीक है, निराधार का आधार हो जाएगा, निर्जीव का सजीव, नकारात्मक का सकारात्मक, निर्वाक का सवाक, निर्बल का सबल, निर्गमन का आगमन, निरर्थक का सार्थक हो जाएगा। प्रस्थान का क्या होगा? आगमन, प्रगति का अवनति, प्रभु का भृत्य, प्रबुद्ध का बुद्धिहीन, प्रच्छादन का अनाच्छादन, प्रख्यात का प्रख्यात का कुख्यात हो जाएगा, प्रशांत का उद्भ्रांत हो जाएगा, प्रियोक्ति का कटोक्ति हो जाएगा, प्रफुल्ल का म्लान हो जाएगा, प्रोत्साहित का हतोत्साहित हो जाएगा, पाप चेता का पाप मुक्त हो जाएगा, पृष्ठ भाग का अग्रभाग हो जाएगा, निर्गमन का आगमन हो जाएगा, निरर्थक का सार्थक, निसम निसीम का ससीम, निष्कलंक का संकलक, निष्काम का सकाम, निष्कंक निसंक का सशंक, निवृत्त का प्रवृत्त, निरुद्विग्न का उद्विग्न, प्रमुख का गौड़ हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट देखेंगे प्रसाद का विषाद, प्रेषक का प्रेषिती, फूल का कांटा, बोधगम्य का दुर्बोध्य, भय का निर्भय, भोग्य का अभोग्य, भूषण का कुभूषण, दूषण कह लीजिए भूषण का कुभूषण या दूषण, भेद का अभेद, मृदुल का कठोर, मिथ्या का सत्य, मनुष्यता का पशुता, मेहनती का आलसी, मसृण का रुक्ष, मानवता का नृशंसता, मूल का निर्मूल, महत्तम का लघुत्तम, मानवीय का अमानवीय, मुख का पृष्ठ या प्रतिमुख और यति का गृहस्थ, युत्सा का मैत्री, यथार्थ का कल्पित, युद्ध का शांति हो जाएगा। भेद का अभेद, भंजक का भंजक का योजक, भीषण का सौम्य, भ्रांत का निभ्रांत, भयाक्रांत का भयशून्य, भक्ष का अभक्ष, भूत का भविष्य हो जाएगा। भद्र का अभद्र हो जाएगा, भीतरी का बाहरी, मित्र का शत्रु, मुख का वाचाल हो जाएगा, मलिन का निर्मल हो जाएगा और मंद का त्वरित हो जाएगा, महात्मा का दुरात्मा हो जाएगा, मनुष्य का पशु राक्षस हो जाएगा, योग का भोग हो जाएगा, याचक का दाता हो जाएगा, यथेष्ट का यथेष्ट का स्वल्प और स्वल्प, युद्ध का शांति, राष्ट्र प्रेम का क्या होगा? राष्ट्रद्रोह, राग का विराग, रचना का ध्वंस, रक्षक का भक्षक हो जाएगा, मार्जित का अमार्जित, ममता का निर्ममता, मूर्छित का सचेत, मनसा का कर्मणा, महायोगी का महाभोगी, मृत्युंजय का मर्त, मुदित का खिन्न, मतभेद का मतैक्य हो जाएगा।
राजा का रंक, रिक्त का पूर्ण, राजतंत्र का लोकतंत्र, रत का विरत, रसिक का नीरस, रोगी का निरोगी, रुग्ण का स्वस्थ हो जाएगा, लापरवाह का सावधान हो जाएगा। ठीक है, मतभेद का मतक्य हो जाएगा, मेधावी का मूर्ख, मुनाफा का नुकसान, मीठा का कड़वा हो जाएगा, मौन का मुखर हो जाएगा, मोक्ष का बंधन हो जाएगा, मानव का दानव हो जाएगा, लोक का परलोक हो जाएगा, लिप्त का निर्लिप्त हो जाएगा, लंबाई का चौड़ाई हो जाएगा, विपुल का अल्प, वीरता का कायरता हो जाएगा, विधवा का सधवा होगा, वर का वधु, व्यक्ति का समाज, वादी का प्रतिवादी, वियोजन का संयोजन, विजयी का परास्त और विकास का ह्रास हो जाएगा, विराट का लघु हो जाएगा, विश्लेषण का संश्लेषण, विज्ञ का अज्ञ हो जाएगा, विवेकी का अविवेकी, विद्वान का मूर्ख होगा, विक्षुब्ध का अविक्षुब्ध और विख्यात का कुख्यात हो जाएगा। व्यष्टि का समष्टि, वनस्थल का मरुस्थल, वैमनस्य का सौमनस्य, वैतनिक का अवैतनिक, व्यक्तिगत का सार्वजनिक, विजय का पराजय और विषाद का हर्ष हो जाएगा। विनीत का विनीत का धृष्ट हो जाएगा, विशाल का क्षुद्र, विस्तारण का संक्षेपण, सजातीय का विजातीय, सकर्म का निष्कर्म, सम्मुख का प्रतिमुख और सम्मान का अपमान हो जाएगा। विशिष्ट का सामान्य होगा, विपन्न का संपन्न, विदेश का स्वदेश, विवस्त्र का सवस्त्र, बंध्या का उर्वरा, वर्ण का विवर्ण, वध्य का अवध्य, स्वर का व्यंजन हो जाएगा, सदाचार का दुराचार हो जाएगा, सौम्य का उग्र हो जाएगा, सकाम का निष्काम और स्वकीय का परकीय, सूक्ष्म का स्थूल हो जाएगा, स्वतंत्रता का परतंत्रता, सहयोगी का प्रतियोगी हो जाएगा। ठीक है, वध्य वध्य का अवध्य, विभव का पराभव हो जाएगा, बेहट बेहर्त का अबेहर्त, वैज्ञानिक का अवैज्ञानिक, वरदान का अभिशाप हो जाएगा, विष का अमृत, वृद्ध का बालक हो जाएगा, सहयोगी का प्रतियोगी, सरल का कठिन, सजल का निर्जल, सरस का नीरस, संग्रह का विग्रह और समरूप का विविध हो जाएगा। वरिष्ठ का कनिष्ठ, विदेशी का स्वदेशी, वंदनीय का निंदनीय, विस्मरण का स्मरण, विनिर्णित का अनिर्णित, विभ्रांत का शांत हो जाएगा। संगठन का विघटन, संभेद का अभेद, संत का असंत, सविकार का निर्विकार, साहचर्य का पृथक्करण, संकल्प का विकल्प हो जाएगा। ठीक है, आगे देखेंगे सुसंगति का कुसंगति, स्वकिया का परकिया, सात्विक का तामसिक, समादृत का निरादृत, स्वानुगत का परानुगत, संन्यासी का गृहस्थ, संचय का असंचय, शयन शयन का जागरण हो जाएगा, श्यामा का गौरी, सूर का भीरु या कायर, सलाघ का असलाघ, और शिक्षक का शिक्षक का शिक्षार्थी, शालीन का धृष्ट हो जाएगा, शब्द का शब्द का निशब्द हो जाएगा, स्फुट का अस्फुट, समावेशन का अनावेशन, सरलता का कठिनता, साहसी का भीरु, सशस्त्र का निशस्त्र, सनातनी का प्रगतिवादी या असनातनी, श्वास का उच्छ्वास, श्यामल श्यामल का गौर, श्लाघा का निंदा, श्रम का विश्राम और श्रेष्ठ का निम्न, श्रद्धा का घृणा, श्रुत का अश्रुत हो जाएगा, संभाव्य का असंभाव्य, स्वार्थ का निस्वार्थ, साधु का असाधु, सुधा का गरल, सुकर का दुष्कर, सदाशय का कदाशय, सुसाध्य का दुसाध्य, श्रृंखला का विश्रृंखला, श्रव्य का दृश्य, श्रवण का दर्शन, श्रीमान का श्रीमती, श्री श्रोता का वक्ता, ह्रास का रुदन, हत्या का क्या हो जाएगा? जीवन दान, सुगति का दुर्गति, सुसाध्य का दुसाध्य, सहज सहज का असहज, सुयस सुयस का अपयस, सहायक का विरोधी या बाधक होगा, संगठित का विघटित होगा, संसक का निशंसक होगा, समीपस्थ का दूरस्थ होगा, हत्या का जीवन दान, हल्का का भारी, ह्रस्व का दीर्घ, हरा का सूखा, हित का अहित, हार का जीत, हिंसा हिंसा का अहिंसा, हताश का हताश का क्या हो जाएगा? आशावान हो जाएगा, समीपस्थ का दूरस्थ, सहनीय का असहनीय, सक्षम का असक्षम, शारीरिक का मानसिक, शक्तिमान का शक्तिहीन, शकुन का अपशकुन, शासक का शासित हो जाएगा, क्षुब्ध का शांत, क्षर का अक्षर, क्षणिक का शाश्वत, क्षमा का दंड, ज्ञेय का अज्ञेय, ज्ञात का अज्ञात हो जाएगा। ठीक है, अब देख लीजिए और भी थोड़ा है तो अंगीकार का अनंगीकार, अतिक्रमण का अनतिक्रमण, अनवधान का सावधान, अधोलिखित का उपरिलिखित, अधोगामी का ऊर्ध्वगामी, आभ्यंतर का बाह्य, ईप्सित का अनिप्सित, औरस का अनौरस या जारज, कथ्य का अकथ्य हो जाएगा, अकर्मक का सकर्मक, अतरंग का बहिरंग, अनुनासिक का अनुनासिक का अनुनासिक, अन अनुनास का अनुनासिक, अभिभूमि अभिमुखी का प्रतिमुखी, अन्वय का अन्वय, ठीक है, अन्वय का अन्वय अनन्वय, आधिक्य का अभाव, आशीर्वाद का आशीर्वाद का साप, कनिष्क का कनिष्ठ का ज्येष्ठ हो जाएगा, खाद्य का खाद्य, चिरंजीवी का अल्पायु, चरित्रवान का चरित्रहीन, स्थूल का सूक्ष्म, अत्याज्य का त्याज, दुर्दांत का शांत हो जाएगा, प्रगति का प्रतिगमन हो जाएगा। ठीक है, कथ्य का अकथ्य, ग्राह्य का त्याजल, घटित का अघटित, सात्विक का तामसिक, विपुल काय का त्याज्य, दुर्गति का सुगति, प्रवैगिक का स्थैतिक हो जाएगा। ठीक है, प्रगति का ये तो हो गया। पार्थिव का अपार्थिव, ऐसन का निष्काम, वैमनस्य का सौमनस्य, श्यामा का गौरी, संभाव्य का असंभाव्य, स्थावर का जंगम, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, उपकारी का अनुपकारी हो जाएगा। पृष्ठभाग का अग्रभाग, रोचक का अरोचक, वर्णीय का वर्णानित वर्णनातीत, सुर का भीरु, इति का अर्थ, मौन का मुखर, संपन्न का विपन्न, उष्ण का शीतल, ऐच्छिक का अनैच्छिक, कथ्य का अकथ्य, ऐहिक का पारलौकिक, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य, कृष्ण का शुक्ल या श्वेत, चारु का अचारु, जंगली का घरेलू और गोप्य का प्रकाश हो जाएगा। अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा, उपकारी का अनुपकारी, रित का अनृत, कलयुग का सतयुग, खाद्य का अखाद्य, ऐहिक का पारलौकिक, कर्मिष्ठता का अकर्मिष्ठता, चिंतित का चिंता रहित, ज्वलनशील का समनशील, गहन का पुलीन हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं आगे, जागृत का सुप्त, जितेंद्रिय का इंद्रियासक्त, तम का प्रकाश या ज्योति, तम का प्रकाश या ज्योति हो जाएगा, तन्वंगी का विपुल काय, सुदिन का दुर्दिन, देदीप्यमान का तिमिरांकित, नगर का ग्राम, निर्दिष्ट का अनिर्दिष्ट हो जाएगा। तिक्त जातीय का विजातीय, तिक्त का मधुर, ज्योत्सना का आतप, निरुजता का रुग्णता, दामिनी का घन, नागरिक का ग्रामीण, निषिद्ध का विहित, निर्बंधित का अनिर्बंधित हो जाएगा। प्रमाणिक का अप्रमाणिक हो जाएगा, बुद्धिमान का बुद्धिहीन, प्रकाशन का गोपन, मनसा का कर्मणा हो जाएगा, रसीला का नीरस, लब्ध का प्रदत्त, सातत्य का असातत्य, दृश्य का अदृश्य, सुधा का हलाहल हो जाएगा, पोषित का अपोषित, भक्ष का अभक्ष, मनसा का कर्मणा, ऐच्छिक का अनैच्छिक, राष्ट्र प्रेम का राष्ट्रद्रोह और वरिष्ठ का कनिष्ठ, समावेशन का अनावेशन, करुण का निर्दयी हो जाएगा, व्यास का समास हो जाएगा, अनायास का सायास, संग्रह का विग्रह, विस्तार का संक्षेप, अनाथ का सनाथ, अर्थ का इति, थोक का प्रचुन, हे का ग्राह, सृष्टि का प्रलय हो जाएगा, मुख वाचाल, मुख का वाचाल। ठीक है, ह्रास का विकास हो जाएगा, कृत्रिम का प्राकृतिक, मौखिक का लिखित हो जाएगा, सकारात्मक का नकारात्मक हो जाएगा और उर्वर का उसर हो जाएगा, भूषण का दूषण हो जाएगा, ऋणात्मक का धनात्मक हो जाएगा, धर्म का अधर्म हो जाएगा, अर्वाचीन का प्राचीन, शोषक का पोषक, विपत्ति का संपत्ति, दक्षिण का वाम, परोक्ष का प्रत्यक्ष, निर्लज का सलज, अधूरा, अधूरा का पूरा, आम खा, आम का खास, भौतिकवादी का अध्यात्मवादी, नीरत का विरत हो जाएगा। मुख का वाचाल, मानव का दानव, कृतज्ञ का कृतज्ञ, अनुराग का विराग, आशा का निराशा, क्षणिक, क्षणिक का शाश्वत, अनंत का अंत, अर्पण का ग्रहण, चांचल्य का स्थैर्य, निसार का संसार हो जाएगा। क्रिया का क्या हो जाएगा? प्रतिक्रिया, तांडव का लास्य, मधुर का कटु, सुधा सिक्त का विषाक्त, व्यय का आय, सूक्ष्म का स्थूल, विकास का ह्रास, गरिमा का लघिमा और आर्द्र का शुष्क, तिमिर का ज्योति हो जाएगा। काल्पनिक का वास्तविक, यौवन का जरा, सदय का निर्दय, सामिष का निरामिष, संयोग का वियोग, विघटन का क्या होगा? संगठन, उपेक्षा का अपेक्षा, अनायास का सायास, आविर्भाव का तीरो, तिरोभाव हो जाएगा। इति का अथ हो जाएगा, जंगम का स्थावर, रुक्ष का स्निग्ध, बहिरंग का अतरंग, आशा का निराशा, अज्ञ विज्ञ, अज्ञ का विज्ञ, पुरुष का स्त्री, अनिवार्य का वैकल्पिक और समष्टि का व्यष्टि हो जाएगा। तिमिर का ज्योति, खेचर का भूचर, अति का अल्प, ब्रह्म का जीव, अधुनातन का पुरातन, अनुरक्ति का विरक्ति, उन्नति का अवनति होगा, प्राचीन का अर्वाचीन होगा, मुख का वाचाल हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए इस तरह आपके ये कंप्लीट हो गए। अब इससे संबंधित हम लोग क्वेश्चन देखेंगे जो आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए इसको देखते हैं। आवर्तक का विपरीतार्थक शब्द होता है अनावर्तक। सदाचार का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सदाचार का आपका कदाचार हो जाएगा। गौरव का विलोम शब्द लाघव हो जाएगा। अमृत का, अमृत का विलोम शब्द क्या होगा? तो विष हो जाएगा। अनुरक्ति का, अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा विरक्ति। आधुनिक का विलोम होगा प्राचीन। अनुग्रह का, अनुग्रह का क्या होगा? विग्रह। इनमें से विलोम शब्दों का एक सही युग्म है आदृत, आदृत का तिरस्कृत होता है, तो ये सही युग्म है। ठीक है, डी यहाँ पे सही है। इनमें से प्रथम, प्रथम का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा अंतिम। ठीक है, नैसर्गिक का क्या हो जाएगा? नैसर्गिक का कृत्रिम हो जाएगा। निषिद्ध का विहित हो जाएगा। और निम्नलिखित में से एक शब्द शुष्क का विलोम आर्द्र हो जाएगा। इनमें से स्थूल का विलोम क्या हो जाएगा? शाश्वत हो जाएगा। पृथक का सही विलोम क्या है? संयुक्त है।
उपयोग का विलोम क्या हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पे निरुपयोग और सदुपयोग दोनों हो सकता है। इनमें से विलोम शब्दों का एक गलत युग्म ढूंढना है तो यहाँ बी गलत है। बाकी जो सही है देख लीजिए, दक्षिण का वाम होता है, विधि का निषेध होता है, बर्बर का सभ्य होता है। विलोम की दृष्टि से शब्द जो है युग्म शुद्ध कौन सा है इसमें? तो अल्पज्ञ का बहुयज्ञ होता है, ये बिल्कुल शुद्ध है। अब देखेंगे विलोमार्थक शब्द दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे ए और सी दोनों ही अशुद्ध हैं। जो शुद्ध है देख लीजिए, निरपेक्ष का सापेक्ष, बंधन का मोक्ष होगा। ठीक है, विलोम की दृष्टि से सही शब्द इसमें देखिए जारज का औरस होता है। निम्न में से विलोम शब्द का सही कथन देखिए, हया का बेहया होता है और अघी का निरग होता है। यहाँ पे सी डी दोनों हो जाएगा। आविर्भूत का विलोम शब्द क्या होगा? तिरोभूत होगा। क्षणिक का, क्षणिक का क्या हो जाएगा? शाश्वत। अग्रज का क्या हो जाएगा? अनुज हो जाएगा। विलोम शब्दों की दृष्टि से एक गलत यहाँ पे है तो ये डी यहाँ पे गलत है। बाकी मौन का मुखर होता है, बर्बर का सभ्य होता है, शानदार का शर्मनाक होता है। अब देखिए विलोम शब्दों की दृष्टि से इसमें एक युग्म गलत है तो ये यहाँ पे सी गलत है। बाकी सही है, अमित का परिमित, सत्कार का तिरस्कार हो जाएगा, सुख का दुख हो जाएगा। भौतिक का विलोम क्या हो जाएगा? आध्यात्मिक। प्राची शब्द का विपरीतार्थक शब्द प्रतीची होता है। समष्टि, समष्टि का हो जाएगा व्यष्टि। इनमें से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म यहाँ पे गलत है तो यहाँ सी गलत है। सही देख लीजिए जो है, विधि का निषेध होता है, आह्वान का विसर्जन और अमीय का हलाहल होता है। विलोम की दृष्टि से इसमें सही शब्द देखना है तो आकीर्ण का विकीर्ण होता है और आदृत का निरादृत होता है। ए और सी यहाँ पे दोनों सही हो जाएंगे। सुलभ, सुलभ का क्या होगा? दुर्लभ होगा। दीर्घायु का अल्पायु होगा। व्यष्टि का समष्टि होगा, सी समष्टि। उपमेय का, उपमेय का अनुपमेय हो जाएगा। भूगोल का क्या हो जाएगा? खगोल हो जाएगा। सहयोगी का क्या होगा? प्रतियोगी हो जाएगा। जोड़ का घटाव हो जाएगा। तृष्णा का, तृष्णा का वितृष्णा हो जाएगा। निषिद्ध, निषिद्ध का विहित हो जाएगा। पोषक, पोषक का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द होगा शोषक हो जाएगा, शोषक। जंगम, जंगम का स्थावर हो जाएगा। सृष्टि, सृष्टि का प्रलय हो जाएगा। ईप्सित का अनिस, अनिप्सित हो जाएगा। साहचर्य का अलगाव हो जाएगा। विराट का विलोम शब्द क्षुद्र हो जाएगा। स्पृश का विलोम शब्द अस्पृश्य हो जाएगा।
अज्ञ का विज्ञ हो जाएगा विलोम शब्द। गौरव का विलोम शब्द क्या है? लाघव है। बहिरंग का विलोम शब्द क्या है? अतरंग हो जाएगा, अतरंग। ग्रस्त का विलोम शब्द क्या है? तो यहाँ पे मुक्त हो जाएगा। तिमिर का, तिमिर शब्द का विलोम है आलोक। प्रत्यक्ष शब्द का यहाँ विलोम बताना है तो ये परोक्ष है। सामान्य शब्द का विलोम क्या है? विशिष्ट है। अमर शब्द का विलोम शब्द है मर्त्य, ठीक है। और उपकार का अपकार हो जाएगा। सारे ही विलोम शब्द ही हैं। तो आविर्भाव का क्या हो जाएगा? तिरोभाव हो जाएगा। उक्त का अनुक्त हो जाएगा यहाँ पे विलोम शब्द। निर्दय का, निर्दय का सदय हो जाएगा। उन्मीलन का क्या होगा? उन्मीलन का विलोम होता है निमीलन। उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा। सी है इसका आंसर। इप्सी, इप्सित का अनिसिप्त हो जाएगा। स्वजाति का, स्वजाति का क्या होगा? विजाति। उन्मूलन का, उन्मूलन का क्या होगा? रोपण हो जाएगा। डी। अमित का, अमित का परिमित होगा। श्री गणेश का इति श्री हो जाएगा। धनी का विलोम हो जाएगा। धनी का क्या हो जाएगा? निर्धन। उन्मीलन का निमीलन हो जाएगा। अधिकृत का अनधिकृत होगा। अनुलोम का, अनुलोम का क्या होगा? प्रतिलोम। परिश्रम का विलोम क्या हो जाएगा? विश्राम हो जाएगा। अर्थ का, अर्थ का विलोम हो जाएगा इति। अभिज्ञ का विलोम क्या होगा? अज्ञ होगा। कृतज्ञ का कृतघ्न हो जाएगा। संकीर्ण का, संकीर्ण का आपका विस्तीर्ण हो जाएगा। अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा। सापेक्ष का निरपेक्ष हो जाएगा। विग्रह, विग्रह का आपका संधि हो जाएगा, संधि। निम्न में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो यहाँ सी त्रुटिपूर्ण है, बाकी और देख लीजिए जो सही है। अपेक्षा का उपेक्षा, अग्रज का अनुज, आदान का प्रदान। और यथार्थ का विलोम क्या होगा? कृत्रिम होगा। साधु का विलोम, साधु का जो विलोम हो जाएगा ये असाधु। गलत युग्म इसमें देखना है, विलोम का शब्दों का गलत युग्म है तो ए यहाँ पे गलत है, बाकी सही है। अपराधी का निरपराध होता है, विहित का, विहित का निषिद्ध होगा, उन्मूलन का रोपण हो जाएगा। इनमें से सरल शब्द का विलोम नहीं है तो विरल नहीं है। कौन कौन है? सरल का विलोम होता है वक्र, कठिन और कुटिल, ये सभी होते हैं। इनमें से विलोम शब्दों का सही युग्म है सी है आकीर्ण और का विकीर्ण। उपत्यका का विलोम शब्द अधित्यका होता है। मसीर्ण का रुक्ष होता है। अनघ का विलोम शब्द क्या होगा? अघि। अनघ का अघि। उन्मूलन का सही विलोम क्या होगा? रोपण हो जाएगा। गगनचुंबी का सर्वधा शुद्ध बोल, शुद्ध विलोम क्या होगा? तो तल स्पर्शी होगा। आघात का आघात का प्रतिघात होता है। विलोम की दृष्टि से एक सही युग्म में कौन सा है? तो यहाँ बी सही है, अनृत्य का रित होता है। ठीक है, यहाँ पे निम्न में से विलोम का अशुद्ध युग में कौन सा है? ये अशुद्ध है। जो शुद्ध है देख लीजिए, अधर्म का धर्म, कुशल का अकुशल, जड़ का चेतन। विलोम की दृष्टि से शुद्ध युग में है संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा। निषिद्ध के लिए विलोम शब्द विहित होता है। उत्तरायण का विलोम शब्द होता है दक्षिणायन। आवर्तक का क्या हो जाएगा? अनावर्तक। विलोम की दृष्टि से सही बताना है, वक्र का रिजु होता है। स्तब्ध का स्तब्ध का सही विलोम अस्तब्ध होता है। विलोम की दृष्टि से सही युग में है असूया, अ का अनुसूया है, ठीक है, अनुसूया। आहूत का आहूत का विलोम हो जाएगा अनाहुत। अथ का इति हो जाएगा। वादी का प्रतिवादी हो जाएगा। आगे देखेंगे, अवर का विलोम शब्द हो जाएगा प्रवर। जटिल का क्या हो जाएगा? सरल हो जाएगा। विलोम की दृष्टि से एक युग में इसमें अशुद्ध है तो यहाँ पे डी अशुद्ध है, ठीक है। और शुद्ध कौन सा है? आयात का निर्यात होता है, प्रत्यक्ष का परोक्ष होता है, दृश्य का अदृश्य होता है। उत्कर्ष शब्द का विलोम बताना है, अपकर्ष हो जाएगा। अंतर्मुखी का बहिर्मुखी हो जाएगा। अतिवृष्टि का अनावृष्टि हो जाएगा। संयोग का क्या होगा? वियोग। राजा का रंक हो जाएगा। आकाश शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? पाताल हो जाएगा। सगुन का क्या होगा? निर्गुण हो जाएगा। अपसगुन का हो जाएगा शकुन। चिरंतन का शब्द का विलोम क्या होगा? नस्वर। अनुग्रह का विलोम क्या होगा? विग्रह। अनभिज्ञ का विलोम क्या हो जाएगा? अभिज्ञ होगा। सौम्य शब्द का उग्र हो जाएगा। ह्रास शब्द का विलोम क्या होगा? वृद्धि। न्यून का विलोम अधिक हो जाएगा। पुष्ट का शब्द का विलोम क्या होगा? तो यहाँ पे क्षीण हो जाएगा, क्षीण। गुण का गुण का दोष हो जाएगा, गुण का। संयोग का क्या हो जाएगा? वियोग हो जाएगा। नीचे दिए गए शब्द युग में कौन सा त्रुटिपूर्ण है? तो यहाँ पे देखिए ए त्रुटिपूर्ण है। बाकी देख लीजिए अनंत का शांत होता है, आकृष्ट का विकृष्ट, जड़ का चेतन होता है। अब आगे देखेंगे रिजु, रिजु शब्द का विलोम वक्र हो जाएगा, रिजु का। आकलन का क्या हो जाएगा? आकलन शब्द का हो जाएगा विकलन। निम्न में विलोम युग त्रुटिपूर्ण देखना है तो डी यहाँ पे त्रुटिपूर्ण है। और देख लीजिए जो सही है तो क्षर का अक्षर हो जाएगा, स्व अल्पायु का चिरायु और समास का व्यास हो जाएगा। इसमें भी विलोम युग त्रुटिपूर्ण देखना है तो ए यहाँ पे है त्रुटिपूर्ण, बाकी सही है। विपत्ति का संपत्ति, आधार का आधे, विन्नत का उद्धत होता है। आज़ादी शब्द का विलोम क्या होगा? गुलामी।
निम्न में से किस विलोम में सही विलोम शब्द नहीं है? तो यहाँ पे ए है, सही नहीं है। श्याम का श्वेत होता है विलोम, संक्षेप का विस्तार होता है और सृजन का संहार होता है। नैसर्गिक का क्या हो जाएगा? कृत्रिम हो जाएगा। अल्पज्ञ का बहु सर्वज्ञ होते, ठीक है, यहाँ पे सर्वज्ञ हो जाएगा। सत्कार का दुत्कार हो जाएगा। मत मर्त का अमर हो जाएगा। दुर्लभ का सुलभ हो जाएगा, दुर्लभ का सुलभ। त्रिषा, त्रिषा का क्या हो जाएगा? तृप्ति। नैसर्गिक एवं जंगम शब्दों के उचित विलोम कौन सा है? तो नैसर्गिक का होता है कृत्रिम और जंगम का क्या होता है? अस्थावर। तो बी है आंसर। तिमिर का, तिमिर का प्रकाश हो जाएगा विलोम। उल्लास शब्द का क्या हो जाएगा? विषाद। निम्न में से किस विकल्प में विलोम युग्म सही नहीं है? उद्र का ऊपर, ये सही नहीं है, ठीक है, ये सही नहीं है। आसक्त का विलोम अनासक्त होता है, आविर्भूत का तिरोभूत, अदेय का देह होता है। उदंड का विलोम क्या हो जाएगा? विनम्र। स्वप्न का विलोम क्या होगा? जागरण हो जाएगा। किस समूह में सही शब्द, सही विलोम शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है? तो आग्रह का ये नहीं हुआ है। तो जो सही है देख लीजिए, बैर का प्रीति होता है, उद्यम का अधम का उत्तम होता है और सृजन का संहार होता है। विमुख, विमुख का विलोम क्या हो जाएगा? उन्मुख हो जाएगा। गृहीत का, गृहीत शब्द का त्यक्त हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, इसमें सही विलोम शब्द का प्रयोग किसमें हुआ है? तो ये विस्तृत का संक्षिप्त होता है सही विलोम शब्द। सलाखा, सलाघा का निंदा हो जाएगा विलोम। कौन से समूह में विलोम शब्द नहीं, सही नहीं है? तो सी में सही नहीं है, बाकी सही है। प्रभावी का अप्रभावी, विधि का निषेध, प्रशस्त का अप्रशस्त होता है, ठीक है। वरदान का क्या हो जाएगा? अभिशाप हो जाएगा विलोम। तरुण का वृद्ध होता है, अतिवृष्टि का अनावृष्टि विलोम शब्द होता है। अतिथि का क्या हो जाएगा? आतिथ्य। निम्न में से किस विकल्प में सही विलोम का प्रयोग हुआ है? सापेक्ष का निरपेक्ष होता है। किस युग में सही विलोम शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है यहाँ पे? तो यहाँ पे देखिए, लाभ का हानि होता है, इच्छा का अनिच्छा होता है, तो यहाँ पे सी नहीं है, ठीक है। जय का विजय होता है, सी आंसर है जिस जो गलत है। व्यष्टि का क्या हो जाएगा? समष्टि हो जाएगा, व्यष्टि का समष्टि। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है, परिमार्जित यहाँ पे सही है। निम्न में कौन सा उत्तर का विलोम नहीं है? अनुत्तर नहीं है। बाकी प्रश्न पूर्व और दक्षिण ये तीनों उत्तर का विलोम है। उत्कर्ष का अपकर्ष होगा, गमन का, गमन शब्द को विपरीतार्थक शब्द बनाने के लिए इनमें से किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाएगा? तो आगमन होता है ना, गमन का क्या होता है? आगमन। तो आ का करेंगे उपयोग। मसृण का रुक्ष होगा, अभ्यंतर का विलोम बाह्य होता है, मसृण का विलोम क्या हो जाएगा? रुक्ष हो जाएगा। अनुरूप का अनुरूप का प्रतिरूप हो जाएगा। अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द होगा ऐच्छिक, प्रतिकूल का क्या होगा? अनुकूल होगा। चिरंतन का हो जाएगा नस्वर, अस्थावर का जंगम हो जाएगा। ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा, मुक का विलोम क्या है? वाचाल है। उन्मूलन का विलोम क्या हो जाएगा? रोपण। इसमें गलत विलोम शब्दयुक्त कौन सा है? तो ए यहाँ गलत है, बाकी देख लीजिए मुख का वाचाल होता है, पुरस्कार का तिरस्कार, भूत का भविष्य होता है। मौन शब्द का विलोम मुखरता है, निर्दय का विलोम क्या हो जाएगा? सदय। ठीक है, तिमिर का तिमिर का आलोक हो जाएगा, तीक्ष्ण का मंद हो जाएगा, कृत्रिम का विलोम क्या हो जाएगा? प्राकृतिक, उदात्त का विलोम क्या हो जाएगा? अनुदात्त। इनमें से कौन सा शब्द उदार का विलोम है? अनुदार है विलोम। शुक्ल का क्या हो जाएगा? कृष्ण। कौन सा शब्द प्रस्थान का विलोम है? तो ये आगमन हो जाएगा। इनमें से कौन एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है? तो डी यहाँ पे सही नहीं है। पाप का पुण्य होता है, बद्ध का मुक्त होता है, आयात का निर्यात होता है। गौरव का क्या हो जाएगा? लाघव हो जाएगा। अनभिज्ञ का अभिज्ञ हो जाएगा विलोम। अब गमन का गमन का गमन का विलोम शब्द होता है आगमन। निर्भीक का क्या हो जाएगा? निर्भीक का साहसी या साहसिक हो सकता है। श्री गणेश का हो जाएगा इति श्री, निंदा का स्तुति हो जाएगा। मधुर का क्या हो जाएगा? मधुर का कटु हो जाएगा। अनुरक्त का विरक्त हो जाएगा। अर्जन का क्या होगा? अर्जन, अर्जन का बेयन हो जाएगा। कथित का अकथित विलोम हो जाएगा। प्रच्छन्न का, प्रच्छन्न शब्द का क्या होगा? प्रतिपन्न। इनमें से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है? तो यहाँ पे देखिए सी नहीं है। प्रभावी का अप्रभावी, निष्प्रभावी और प्रभाव शून्य ये सभी होता है। पाश्चात्य शब्द का पौरुषत्य हो जाएगा सी विलोम। अनुग्रह का क्या हो जाएगा? विग्रह। अश्लील का, अश्लील का सलील हो जाएगा। आवेशित का विलोम अनावेशित हो जाएगा। अल्पज्ञ का क्या होगा? सर्वज्ञ होगा। उदय का, उदय का अस्त हो जाएगा। अवनी का, अवनी का अंबर। कौटिल्य का क्या हो जाएगा? आर्जव हो जाएगा। कृष का विलोम हो जाएगा हष्ट पुष्ट। एकल का क्या होगा विलोम? बहुल, एकल का बहुल हो जाएगा। ठीक है, तीक्ष्ण का कुंठित हो जाएगा। निषिद्ध, निषिद्ध का विहित हो जाएगा। अध, अध का पूर्ण हो जाएगा। अग्रज का क्या हो जाएगा? अनुज हो जाएगा। अमृत का बीस हो जाएगा। अश्लील का सलील हो जाएगा। अनुरक्त का क्या हो जाएगा विलोम? विरक्त। लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी चेहरा देखते ही बनता था, तो इसमें देखिए ओजस्वी का विलोम क्या हो जाएगा? कांतिहीन हो जाएगा। अत्यधिक का विलोम क्या होगा? अत्यल्प। अर्वाचीन का प्राचीन हो जाएगा। सब हम लोगों ने पीछे देखा सब। अज्ञ का विज्ञ हो जाएगा। निम्न में से कौन सा विलोम शब्द है? अनभिज्ञ यहाँ पे विलोम शब्द है। अनभिज्ञ शब्द जो है भिज्ञ और अज्ञ का, सॉरी विज्ञ और अभिज्ञ का विलोम शब्द है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों ने देखा था डी अनभिज्ञ जो विलोम शब्द है, बाकी इन सभी के विलोम है अनभिज्ञ हो जाएगा यहाँ पे। अर्थ का क्या हो जाएगा? इति। अनुरक्ति का क्या हो जाएगा? विरक्ति हो जाएगा। बी है इसका आंसर विरक्ति। अपव्यय का हो जाएगा मितव्यय। अनुकूल का प्रतिकूल हो जाएगा। आवृत का, आवृत का अनावृत हो जाएगा। आशा जीवन में प्रकाश का संचार करती है, तो इसका आशा का विलोम शब्द क्या होगा? आशा का विलोम शब्द निराशा होगा। आगत का विलोम शब्द अनागत होगा। आमिष का विलोम शब्द क्या होगा? निरामिष। हमें सभी का आदर करना चाहिए। रेखांकित का विलोम शब्द बताना है तो निरादर होगा, आदर का निरादर। आदि का विलोम शब्द हो जाएगा अंत हो जाएगा। आर्द्र का क्या हो जाएगा? शुष्क हो जाएगा। आचार का अनाचार हो जाएगा। आह्वान का क्या हो जाएगा? विसर्जन। आसक्त का विरक्त हो जाएगा। आकाश का विलोम क्या हो जाएगा? पाताल। आवरण का अनावरण हो जाएगा। आविर्भाव का क्या होगा? तिरोभाव हो जाएगा। उथला का गहरा, उद्धत का विनीत, विनीत हो जाएगा। उद्धत का विलोम क्या होगा? विनीत। दिए गए में कृपण का विरुद्धार्थी शब्द, वही विलोम शब्द क्या होगा? कृपण का उदार हो जाएगा। उल्टे अर्थ वाला शब्द बताना, नया का पुराना, उपजाऊ का उसर, ठीक है, उपजाऊ का यहाँ क्या हो जाएगा? उसर। उसका उत्तरीय उच्च पर बहुत जच रहा है, तो इसका क्या है? अधोवस्त्र, ठीक है, अधोवस्त्र, उत्तरीय अधोवस्त्र। उत्थान का विलोम क्या है? पतन। उल्लास का, उल्लास का हो जाएगा नैराश्य, नैराश्य। उद्यम का देखेंगे, उद्यम का विलोम शब्द है आलस्य। उपत्यका का, अधित्यका, उन्मीलन का, उन्मूलन का निमीलन नहीं, उन्मूलन है ना, उन्मूलन का रोपण हो जाएगा। उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा। इनमें से कौन सा विकल्प जो है उम्मीद का विलोम शब्द है? मायूसी है। विलोम शब्द लिखना है तो एकता का अनेकता, कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है? पारलौकिक। ऋजुता का हो जाएगा वक्रता हो जाएगा। रित का अनृत हो जाएगा। रिजु का विलोम शब्द है वक्र। कुटिल का क्या हो जाएगा? कुटिल का रिजु। कर्कश का विलोम मधुर हो जाएगा। कृत्रिम का विलोमार्थी शब्द हो जाएगा प्राकृतिक। कृतज्ञ का कृतघ्न हो जाएगा। गौड़ का विलोम शब्द क्या होगा? गौड़ का विलोम शब्द मुख्य। गम्य का अगम्य होगा। गति का गति का मंद होता है। गाढ़ा का क्या हो जाएगा? गाढ़ा का पतला हो जाएगा। गुप्त का प्रकट हो जाएगा। गुण का दोष हो जाएगा। गौरव का लाघव हो जाएगा। ठीक है, गमन का आगमन हो जाएगा। गणतंत्र का राजतंत्र। घृणा का प्रेम हो जाएगा। चिरंतन का नश्वर हो जाएगा। चिरंतन का चोर का चोर का क्या हो जाएगा? साह। छिछला का गहरा हो जाएगा। जड़ का जड़ का चेतन हो जाएगा। नेक्स्ट है, ज्येष्ठ का विलोम क्या होगा? कनिष्ठ होगा। जटिल का सरल हो जाएगा। तामसिक का तामसिक का सात्विक हो जाएगा। तिमिर का आलोक हो जाएगा। दयालु का निर्दय हो जाएगा। दिवस का विभावरी हो जाएगा। धुति का विलोम आर्थी शब्द अंधकार है। विलोम शब्द इसमें देखना है तो धनी का हो जाएगा दरिद्र हो जाएगा। निष्कलुष का कलुष हो जाएगा। निम्नलिखित शब्द के विलोम का चयन करना है तो नष्ट, नष्ट का क्या हो जाएगा? सर्जन हो जाएगा नष्ट का। नवीन शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? नवीन का प्राचीन। निंदा का स्तुति हो जाएगा। निर्बल का सबल हो जाएगा। निषिद्ध का विहित हो जाएगा। नश्वर का शाश्वत हो जाएगा। निर्मल का मलिन हो जाएगा। परिसीमन का असीमन। प्रफुल्ल का प्रफुल्ल का यहाँ पे कोई नहीं होगा। पाश्चात्य शब्द का विलोम देखना है पौरसत्य। प्रचुर का विलोम क्या होगा? प्रचुर का हो जाएगा अल्प। ठीक है, परुष शब्द का विलोम कोमल है। परिश्रम शब्द का विलोम विश्राम हो जाएगा। प्रच्छन्न का प्रतिपन्न हो जाएगा। प्रसारण का विलोम आकुंचन। पृथ्वी का विलोम आकाश हो जाएगा। प्राचीन शब्द का विलोम क्या था? अर्वाचीन, नवीन। परमार्थ का स्वार्थ हो जाएगा। प्रत्यक्ष के शब्द का विलोम है परोक्ष। ठीक है, बंधन का क्या हो जाएगा? मुक्ति हो जाएगा। मूर्त शब्द का अमूर्त हो जाएगा। महान का विपरीतार्थक शब्द तुच्छ हो जाएगा। महान का क्षुद्र हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में मूर्धनी शब्द के विपरीतार्थक शब्द का चयन जीवंतता हो जाएगा मूर्धनी का। मितव्यय का क्या हो जाएगा? अपव्यय हो जाएगा। मुख का वाचाल, महात्मा का दुरात्मा हो जाएगा। भारतीय लोक जीवन में योग को अति महत्वपूर्ण समझा जाता है तो यहाँ पे योग का योग का भोग हो जाएगा। योगी का भोगी हो जाएगा विपरीतार्थक शब्द। राग का विराग हो जाएगा। राजा का राजा का राजा का विलोम नहीं है बताना है, ठीक है। तो राजा का विलोम रानी होता है, रंक होता है, प्रजा होता है, सेना नहीं होता है, ठीक है। लोक शब्द का, लोक शब्द का परलोक हो जाएगा। लाघव का क्या हो जाएगा? विस्तार हो जाएगा, लाघव का विस्तार। लौकिक जगत की माया में सभी फंसे हैं, तो रेखांकित इसका विलोम क्या है? लौकिक का अलौकिक। वक्ता का, वक्ता का क्या हो जाएगा? श्रोता हो जाएगा। व्यास का क्या हो जाएगा? समास हो जाएगा। विमुख का उन्मुख। वृद्धि का विलोम शब्द क्षय हो जाएगा। इसमें विकीर्ण शब्द का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? एकत्र है। वैमनस्य का विलोम शब्द क्या होगा? स्वयंनस्य। विश्लेषण का विलोम शब्द है संश्लेषण। शीत का विलोम शब्द, शीत का हो जाएगा उष्ण। कौन शाश्वत शब्द का? तो क्षणिक है जो शाश्वत शब्द का विलोम है। जैन मत को मानने वालों में श्वेतांबर बड़ी संख्या में है, तो श्वेतांबर का दिगंबर हो जाएगा। शोषक का पोषक हो जाएगा। सम, सम का विषम हो जाएगा। सुप्त का, सुप्त का यहाँ जागृत होता है, ठीक है, यहाँ स्टार लगा है तो जागृत होगा। सम्मुख का विमुख हो जाएगा। स्वर्ग का नरक हो जाएगा। सूक्ष्म, सूक्ष्म का स्थूल, स्वाधीन का पराधीन हो जाएगा। सन्मार्ग का क्या है? कुमार्ग। समष्टि का व्यष्टि हो जाएगा। निम्न में से विलोम शब्द देखना, सत्कार का तिरस्कार हो जाएगा। सुसुप्ति का जागृति हो जाएगा, सुसुप्ति का जागृत हो जाएगा। सृष्टि का विलोम प्रलय है। स्वप्न का, स्वप्न का विलोम क्या होगा? जागरण। सकाम का निष्काम होता है। स्तुत्य का विलोम हे हो जाएगा, हे। संतोष महाधन है, तो इसका विलोम क्या होगा? असंतोष। स्वधर्म का विलोम परधर्म हो जाएगा। संपन्नता का हो जाएगा निर्धनता। संकीर्ण का विकीर्ण हो जाएगा। स्वार्थ का विलोम निस्वार्थ कह लीजिए या परमार्थ कह लीजिए। स्वजाति का विजाति हो जाएगा। संधि का विग्रह हो जाएगा। साधु का असाधु हो जाएगा, असाधु। स्मरण का विलोम विस्मरण। सरल का विलोम कठिन हो जाएगा। स्थावर का क्या हो जाएगा? जंगम। हर्ष का विषाद हो जाएगा, बी है इसका आंसर, हर्ष का विषाद। क्षणिक का शाश्वत। श्री गणेश का इतिश्री हो जाएगा। इनमें से कौन सा जोड़ा विपरीतार्थक नहीं है उसे चुनना है, तो यहाँ पे डी नहीं है, ठीक है। जो है देख लीजिए, दिन का रात, गर्म का ठंडा, परिश्रम का आलस होता है। कौन सा विलोम जो है यहाँ पे युग्म सही नहीं है, तो ए यहाँ सही नहीं है। जो सही है देख लीजिए, सम का विषम, समष्टि का व्यष्टि, समर्थक का विरोधी होगा। लाभ हानि किस युग्म रूप के अंतर्गत आते हैं, तो ये विरोधी युग्म के। असंगत विलोम शब्द कौन सा है, तो ये शाश्वत का सदैव होता है, ये यहाँ पे गलत है, ठीक है, असंगत गलत है ना। घात का प्रतिघात होता है, प्रसारण का संकुचन, खग का मृग होता है। इन विलोम शब्दों का कौन सा युग्म गलत है? तो यहाँ पे सी डी दोनों गलत हैं। तो निषिद्ध का विहित होता है और वक्र का रिजु होता है। इनमें से विलोम शब्द युग्म कौन सा है? तो आदान का प्रदान होता है। आगे अब देखेंगे शब्द और विलोम की दृष्टि से निम्न में कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो सी सही नहीं है। जो सही है देख लीजिए, यौवन का वार्धक्य हो जाए, लोलुप का संतुष्ट, एकांकी का सर्वांगीण होता है। विलोम शब्द सही नहीं है बताना है, ए यहाँ पे सही नहीं है। बाकी कनिष्ठ का ज्येष्ठ, ध्वंस का निर्माण, उग्र का सौम्य होता है। इनमें से कौन सा विपरीतार्थक युग्म जो सही है? तो यहाँ पे बी सही है। औरस का क्या होता है? जारज होता है। इनमें से कौन सा युग्म अशुद्ध है? तो सी यहाँ पे अशुद्ध है। जो सही है देख लीजिए, उन्मुख का विमुख होगा, रित का अनृत और मंद का द्रुत होगा। इनमें से कौन सा असंगत युग्म है? डी यहाँ पे असंगत है। बाकी जो सही है देख लीजिए, अज्ञ का विज्ञ, अजय का विजय, अधतन का पुरातन होता है। समष्टि शब्द का विलोम है व्यष्टि, सफल का क्या हो जाएगा? कुफल। विलोम शब्दों का सही युग्म बताना ए है यहाँ पे, आकुंचन प्रासरण ये सही शब्द है। विलोम युग्म शब्द युग्म जो है शुद्ध नहीं है तो डी शुद्ध नहीं है। नैसर्गिक का कृत्रिम होता है, तामसिक का सात्विक, अवरोह का आरोह होता है। कौन युग्म गलत है? ठीक है, सी यहाँ पे गलत है। अनुलोम का विलोम हो जाएगा, अनिवार्य का वैकल्पिक, अधुनातन का प्राचीनतम हो जाएगा। कौन युग में गलत है? सी यहाँ पे गलत है। मुख का वाचाल होता है, ऐश्वर्य ऐश्वर्य का अनैश्वर्य होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होता है। कौन युग में यहाँ पे गलत है? डी गलत है। जो सही है देख लीजिए, कीर्ति का अपकीर्ति, भौतिक का आध्यात्मिक, संश्लेषण का विश्लेषण होता है। कौन सा युग में गलत है? तो राग का ये गलत है यहाँ पे। निष्काम का विलोम सकाम, जागृत का सुसुप्त और करुण का निष्ठुर होता है। कौन सा युग्म गलत है? सी यहाँ पे गलत है। असीम का सुसी ससीम होता है, विवेकी का अविवेकी, प्रस्थान का आगमन होता है। यहाँ पे भी गलत ही पूछा है, सी यहाँ पे गलत है। सही देख लीजिए, अक्षर का क्षर, कुसुम का वज्र, मानवता का नृशंसा होता है। स्तुत्य का विलोम हे होता है। परोक्ष शब्द का विलोम नहीं है, ये सी नहीं है। परोक्ष का प्रत्यक्ष, अपरोक्ष द्रष्टव्य होता है। गरल शब्द का विलोम है सुधा। चिरंतन शब्द का विलोम नहीं है, बी नहीं है। शाश्वत, निरंतर और नैसर्गिक इसका विलोम है। प्रच्छन्न का प्रतिपन्न विलोम होता है, प्रतिपन्न। प्रशंसा का क्या हो जाएगा विलोम? निंदा, ठीक है, निंदा हो जाएगा। तो देखिए इस तरह आपके पूरे विलोम शब्द कंप्लीट हो गए और इससे बाहर आपके कुछ नहीं पूछे जाएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।